नमस्कार साथियों, आप सभी लोग देख रहे होंगे कि ये सभी क्लासें आपकी UPSC और स्टेट PCS प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। और ये सभी क्लासें याद रखिए आपको प्रीलिम्स में फ़ायदा देंगी और साथ में ही आपको मुख्य परीक्षा में भी काफ़ी फ़ायदा पहुंचाएंगी। और अगर आप लोगों के पास टाइम है तो आप लोग NCERT बुक्स को ज़रूर पढ़िएगा और आप देखेंगे कि बहुत ही एक तरह से आपका बेस मजबूत होगा और आप लोग बहुत अच्छी तरह से इतिहास को समझ पाएंगे। क्या कर पाएंगे? समझ पाएंगे। और आप लोगों को क्या करना है, आपकी एक प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है सेपरेट, जिसका नाम है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से, और इसी में आपकी सभी क्लासें डली रहेंगी, फिर चाहे वो इतिहास की हो, भूगोल की हो, संविधान की हो, अर्थव्यवस्था की हो या सामान्य विज्ञान की हो। जो आप देखते हैं प्रीलिम्स में आपका सिलेबस है ना, वो सबको कवर किया जाएगा। अभी तक आपने देखा होगा प्राचीन भारत का इतिहास कवर कर चुके हैं हम लोगों ने, मध्यकालीन भारत का इतिहास देखा था, और लास्ट क्लास में हम लोगों ने भारत में जो ब्रिटिश राज्य की स्थापना हुई उस पर भी बात की हुई थी इसमें। और आज हम लोग साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद के बारे में विस्तार से बात करेंगे। और आज हम लोग इनका अर्थ समझेंगे कि साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद होता क्या है और इनकी अवस्थाएं क्या रही हैं, ब्रिटिश शासन का भारतीय अर्थव्यवस्था पर प्रभाव क्या पड़ा है, भू राजस्व व्यवस्थाएं किस तरह से रही हैं, और आप देखेंगे कृषि का वाणिज्यीकरण किस तरह से हुआ है और उपनिवेशवाद के प्रभाव क्या रहे हैं, सामाजिक प्रभाव, राजनीतिक प्रभाव, आर्थिक प्रभाव किस तरह से रहे हैं और आर्थिक निकास के प्रभाव क्या रहे हैं, भारत पर और इंग्लैंड पर क्या पर, क्या प्रभाव पड़ा। और कुछ आप देखेंगे आयोग गठित किए गए थे, उन पर भी हम लोग बात कर लेंगे, कमीशन गठित किए गए थे। तो वैसे साम्राज्यवाद के बारे में एक सामान्य अगर हम लोग एक लाइन में अगर आप लोग परिभाषा देना चाहें या बताना चाहें तो साम्राज्यवाद का सीधा सा मतलब होता है वह दृष्टिकोण जिसके अनुसार कोई महत्वाकांक्षी राष्ट्र अपनी शक्ति और गौरव को बढ़ाने के लिए अन्य देशों के प्राकृतिक और मानवीय संसाधनों पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लेता है। यह हस्तक्षेप आप देखेंगे राजनीतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक या अन्य किसी प्रकार का भी हो सकता है। और इसका सबसे प्रत्यक्ष रूप किसी देश को अपने राजनीतिक अधिकार में ले लेना और उस क्षेत्र के निवासियों को विविध प्रकार के जो अधिकार रहते हैं ना, उससे वंचित कर देना। और देश के नियंत्रित क्षेत्रों को आप लोग साम्राज्य कह देते हैं, साम्राज्य भी कहा जाता था। और दूसरा शब्द है आपका उपनिवेशवाद। क्या नाम है? उपनिवेशवाद। इसके बारे में आगे तो विस्तार से हम लोग बात करेंगे, लेकिन अभी एक ओवरव्यू एक तरह से आप देखिए, इसकी परिभाषा आप देखना देना चाहें तो दे सकते हैं।
तो इसमें आप देखेंगे कि उपनिवेशवाद का सीधा सा मतलब आप लोग निकाल लीजिए, किसी एक भौगोलिक क्षेत्र के लोगों द्वारा किसी दूसरे भौगोलिक क्षेत्र में उपनिवेश कॉलोनी स्थापित करना और यह मान्यता रखना कि यह एक अच्छा काम है, उपनिवेशवाद कहलाता है। जैसे भारत पर आप देखिए अंग्रेजों ने किया, और इसके देखिए मुख्य कारण यही रहते हैं कि लाभ कमाओ, मातृ देश की शक्ति बढ़ाना, मातृ देश में सजा से बचना, स्थानीय लोगों का धर्म बदला कर अपने धर्म को एक तरह से बन अपनाना, समझ रहे हैं, अपने धर्म में शामिल करना, इसके मुख्य कारण रहते हैं। और अर्थव्यवस्था का प्रारंभिक चरण आप देखेंगे सत्रह सौ सत्तावन तक रहा, और अर्थव्यवस्था का उपनिवेशवाद चरण आप देखेंगे फिर भारत में अंग्रेजी अंग्रे, भारत में अंग्रेजों द्वारा अपनाई जाने वाली आर्थिक पद्धतियां, धन का निष्कासन, आप सभी जानते हैं कि हम लोग बहुत अमीर हुआ करते थे, और आप देखिए कि ऐसा माना जाता है कि ये सभी यूरोपीय कंपनियां रही हों, बाहरी लोग रहे हों, हमारे देश को धन, आप देखिए उनका मुख्य उद्देश्य तो रहता था धन ही लूटना। और आप देखिए कि ये व्यापार करने के उद्देश्य से आते हैं, और पहले तो वो अपने यहाँ से पैसा लाते थे व्यापार करने के लिए, फिर उन्होंने आगे परिस्थिति देखी और यहीं राज करने लगे, यहीं से लूटने लगे और यहीं धंधा करने लगे, व्यापार करने लगे और अपने यहाँ फायदा भेजने लगे। और भारतीय परंपरागत उद्योगों का विनाश और आधुनिक उद्योगों का आविर्भाव, इसमें प्रथम चरण आप देखें तो अठारह सौ, माफ करिए सोलह सौ के पूर्व की बात होती है। फिर आप देखेंगे बीच में सोलह सौ से सत्रह सौ के बीच और सत्रह सौ से सत्रह सौ सत्तावन के बीच, तीन चरण में आप लोग देखें इसे। अगर हम लोग इसके अर्थ की बात करें तो साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद परस्पर संबंधित विचारधारा है, एक दूसरे से मिलती जुलती है। ये दोनों एक दूसरे से इस प्रकार जुड़े हुए हैं कि इनमें इन्हें एक दूसरे से अलग करके समझना संभव भी नहीं है। इन दोनों को एक दूसरे के पूरक के रूप में भी समझा जा सकता है। साम्राज्यवाद अंग्रेजी शब्द इंपीरियल, imperialism का हिंदी अनुवाद है और imperialism शब्द लेटिन शब्द इम्पेरेटर से बना है, जो अधिनायकवादी और केंद्रीकृत सत्ता मनमाने प्रशासनिक पद्धति का प्रतीक है। और साम्राज्यवाद पूंजीवाद विकास की उस प्रक्रिया की ओर संकेत करता है जिसमें विश्व के विकसित और पूंजीवादी देश संसार की कमजोर और विखंडित देशों पर विजय प्राप्त करने, उन पर प्रभुत्व स्थापित करने की महत्वाकांक्षा रखते हैं, जैसे कि हम लोग रहे हैं। आप देखिए अंग्रेजों ने हम, हम लोगों पर लंबे समय तक एक तरह से शासन किया। और साम्राज्यवाद का सर्वप्रथम प्रयोग नेपोलियन की विस्तारवादी नीति के संदर्भ में हुआ। बाद में ब्रिटिश उपनिवेशवाद के संदर्भ में इस शब्द का प्रयोग प्रचलित हो गया। और सामान्य तौर पर जब एक राष्ट्र किसी, जब एक राष्ट्र किसी किसी राष्ट्र, किसी दूसरे राष्ट्र के प्रति एक विशेष प्रकार का आक्रामक व्यवहार करता है तथा जिसके अंतर्गत वह विजित राष्ट्र के शासन व्यवस्था को अपने हितानुकूल बनाने का प्रयास करता है, तो इसे सूचित करने के लिए साम्राज्यवाद शब्द का प्रयोग किया जाता है। अब आप देखिए कि अंग्रेजों ने हमारे ऊपर जब शासन किया तो अपने हिसाब से ही तो उन्होंने सब व्यवहार किया, सभी व्यवस्था की और लूट सकें। आप देखिए यहाँ अगर कोई आवाज़ उठाता था तो उसके साथ किस तरह का व्यवहार होता था। दूसरी ओर वह देश जो पूंजीवादी देश के अधीन हो, उसकी राजनीतिक और आर्थिक गतिविधियां शासक देश द्वारा संचालित हों, उसका उपनिवेश कहलाता था। अब आप हमारे यहाँ देख लीजिए, अपने देश में देख लीजिए, कहने का मतलब है कि हम लोग अंग्रेजों के एक तरह से अधीन थे, तो अंग्रेज पूंजीवादी देश कह लीजिए आप लोग, और हम लोग एक तरह से उसके उपनिवेश थे। और उपनिवेश में जो घटित होता है उसे उपनिवेशवाद कहते हैं। और इस व्यवस्था के अंतर्गत साम्राज्यवादी देश द्वारा अपने उपनिवेश के संसाधनों का इस प्रकार उपयोग किया जाता है कि उसके देश का आर्थिक विकास संपन्न हो, चाहे हम लोग दूसरा देश बर्बाद हो। अर्थात उपनिवेशवाद का मूल तत्व आर्थिक शोषण में निहित है। आर्थिक शोषण समझ रहे हैं आप लोग। और इस प्रकार में उपनिवेश की राजनीतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक गतिविधियों के संचालन का अधिकार भी शासक देश के हाथों में आ जाता है। और दूसरे शब्दों में किसी देश पर पूर्ण रूप से साम्राज्यवादी प्रभुत्व ही उपनिवेशवाद है। और आप लोग कहते हैं ना कि हम लोग अंग्रेजों के एक तरह से उपनिवेश रहे हैं। उपनिवेश की अगर हम लोग प्रकृति की बात करें तो उपनिवेश निवेशवाद अपनी प्रकृति से शोषण की वह स्थिति है जिसमें साम्राज्यवादी देश अपने हित साधने के लिए उपनिवेश के संसाधनों का उपयोग करता है और इसके लिए उपनिवेश के राजनीतिक, आर्थिक एवं सामाजिक संगठन में इस प्रकार के बदलाव लाए जाते हैं जो पूंजीवादी देश के हितों को पूरा करने में सहयोग प्रदान करें। और पूंजीवादी देश उपनिवेशवाद की अलग-अलग अवस्थाओं में उपनिवेश की जीवन शैली को अलग-अलग दिशाओं में से प्रभावित भी करता है ताकि उसके अपने स्वार्थों की पूर्ति में किसी तरह की बाधा उत्पन्न न हो। पूंजीवादी देश उपनिवेशवादों उपनिवेशों की जीवन शैली को पूर्ण तर, पूरी तरह पूर्व पूंजीवादी व्यवस्था में भी नहीं रहने देते और ना ही उसे पूरी तरह से पूंजीवादी व्यवस्था में प्रवेश करने देते हैं, बीच में लटका देते हैं। ऐसा एक सुनियोजित रणनीति के तहत किया जाता है ताकि पूंजीवादी देश अपने औद्योगिक एवं पूंजीवादी विकास के लिए उपनिवेश के कच्चे माल एवं श्रम शक्ति का दोहन कर सकें और उपनिवेशवाद उपनिवेश सदा के लिए उपनिवेश ही बना रहे रहकर बना रहकर पूंजीवादी देश के पूंजीवादी देश के उपनिवेश पूंजीवादी देश के उत्पादनों का बाजार बना रहे। और वास्तव में एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें उपनिवेशवाद विश्व पूंजीवाद व्यवस्था का एक अभिन्न हिस्सा बन जाता है, लेकिन उसकी पूंजीवादी उत्पादन के विकास तथा औद्योगिक क्रांति में कोई भूमिका नहीं होती है। और उपनिवेशवाद विश्व के अविकसित देशों को विश्व पूंजीवादी व्यवस्था का एक अभिन्न अंग तो बनाता ही है और उसे ऐसी दशा में रखता है वह पूंजीवाद उत्पादन पूंजीवाद उत्पादन विकास या फिर औद्योगिक क्रांति से सीधा संबंध ना बना सके। वस्तुतः उपनिवेशवाद द्वारा उपनिवेश के विकास को अवरुद्ध रखा जाता है ताकि यहाँ वहाँ वास्तविक पूंजीवादी व्यवस्था का विकास ना हो सके। अब कोई देश क्यों चाहेगा कि हम अगर आगे बढ़ रहे हैं तो हमारा पड़ोसी भी या हम जहाँ राज कर रहे हैं वो भी आगे बढ़े। उपनिवेशवाद की विशेषताओं को आप लोग याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है और मुख्य परीक्षा में भी तक पूछे लेगा ये तो। साम्राज्यवादी राष्ट्र द्वारा अधीनस्थ देश के राजनीतिक और आर्थिक तंत्र पर अधिकार करना, जैसे कि हमारे ऊपर हुआ भी। उपनिवेशवाद का विभिन्न स्तरों पर शोषण करके उनके उसके संसाधनों का साम्राज्यवादी शक्ति द्वारा स्वहित में प्रयोग करना। आप देखिए किया अंग्रेजों ने हमारा। उपनिवेश के विकास में उस हद तक रुचि लेना जिससे साम्राज्यवादी शक्ति के अपने हितों की पूर्ति हो सके। साम्राज्यवाद की विभिन्न अवस्थाओं जैसे वर्णिक वणिकवाद, स्वतंत्र व्यापार नीति तथा वित्त पूंजीवाद में शोषण की नवीन प्रणाली का विकास और जिसमें जिससे कुल पूंजीवाद लाभ अधिकतम हो सके और उपनिवेशवाद को सदा के लिए उपनिवेश बनाए रखने का प्रयास करना ताकि पूंजीवादी शक्ति को अपने हित साधने में कोई समस्या ना आए, बाधा ना आए। ऐसी राजनीतिक, आर्थिक तथा सामाजिक नीतियां नीतियों एवं परंपराओं को बढ़ा बढ़ावा देना जिससे उपनिवेशवाद कच्चे माल का स्रोत और तथा पूंजीवादी तैयार माल का बाजार बन सके। और ऐसा हुआ भी, आप समझ रहे हैं। उपनिवेशवाद की अगर अवस्थाएं आप लोग देखें तो देखेंगे आप लोग कि वाणिज्यिक पूंजीवाद ये सत्रह सौ सत्तावन से लेकर अठारह सौ तेरह तक और प्रथम अवस्था था। बंगाल में इस्तिमरारी बंदोबस्त। औद्योगिक पूंजीवाद ये अठारह सौ तेरह से लेकर अठारह सौ अंठावन, कहीं साठ मिलेगा आपको। द्वितीय अवस्था थी Railway का विकास हुआ। और आप देखिए Railway का विकास इन्होंने कोई हमारी सुविधा के लिए नहीं किया था। आप देखिए विभिन्न क्षेत्रों में जाकर सामान उठा सकें और इकट्ठा कर सकें और अच्छे से हमारे देश का शोषण कर सकें। लेकिन जब हम लोग कहते हैं ना कि अंग्रेजों की क्या देन है, तो उसमें हम लोग Railway को भी बता देते हैं कि ये भी उन्हीं की देन है। वित्तीय पूंजीवाद अठारह सौ अंठावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक ये तृतीय अवस्था थी। कितनी? तीसरी अवस्था थी। उपनिवेशवाद एक स्थिर ढांचा नहीं है और इसके विकास की प्रक्रिया विभिन्न अवस्थाओं से होकर गुजरती है और जो पूंजीवादी देश की आवश्यकताओं के अनुकूल परिवर्तित होती रहती है। और उपनिवेशवाद का स्थिर तथ्य सिर्फ एक है और वह है कि पूंजीवादी शक्ति द्वारा अपने हित में उपनिवेश का शोषण करना। और शोषण की यह प्रक्रिया प्रत्येक अवस्था में रहती है और इस शोषण को स्थायी एवं अधिकतम करने के लिए साम्राज्यवादी देश अलग-अलग दौर में अलग-अलग साधनों का प्रयोग करता है जो उपनिवेशवाद की अवस्थाओं का निर्माण करता है। यह आवश्यक नहीं है कि विभिन्न उपनिवेश उपनिवेशों के लिए उपनिवेशवाद की अवस्थाएं समान हो, एक स्तरीय हो। अलग-अलग समय में अलग-अलग उपनिवेशों में अलग-अलग अवस्थाएं पाई जाती हैं। और भारत में उपनिवेशवाद को तीन अवस्थाओं में बांटा जा सकता है, आप लोगों ने देखा भी है।
इसमें आपके तीन चरण हैं। प्रथम अवस्था आप देखेंगे ये सत्रह सौ सत्तावन से अठारह सौ तेरह हो गई, द्वितीय अवस्था आपकी अठारह सौ तेरह से सोलह सौ अठारह सौ साठ हो गई, और तृतीय अवस्था आप देखेंगे ये सोलह सौ साठ से उन्नीस सौ सैंतालीस तक हो गई, यानी कि जब तक हमें आज़ादी नहीं मिल जाती है। और प्रथम अवस्था अगर आप लोग देखें तो सत्रह सौ सत्तावन से अठारह सौ तेरह के बीच। सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी युद्ध में अंग्रेजों की विजय के साथ भारत में उपनिवेश के प्रथम अवस्था की शुरुआत मानी जाती है। उससे पहले आप लोग देखेंगे तो अंग्रेज आए हुए थे, वो व्यापार करने के उद्देश्य से आए हुए थे। लेकिन अब आप देखेंगे प्लासी युद्ध के बाद जब उनकी अंग्रेजों की विजयी होती है, उनकी एक तरह से आप देखिए जीत होती है, तो वो फिर आप देखेंगे उपनिवेशवाद का प्रथम अवस्था यहाँ से शुरुआत होती है। प्लासी युद्ध में विजय के उपरांत ब्रिटेन की एक व्यापारी कंपनी भारत में एक राजनीतिक शक्ति के रूप में उभर कर सामने आई और इसलिए इस अवस्था को ईस्ट इंडिया कंपनी का शासनकाल के नाम से जाना जाता है। इसे एकाधिपत्य व्यापार तथा प्रत्यक्ष विनियोग का काल भी आप लोग कहते हैं। और विश्व अर्थव्यवस्था में यह वर्णिक वर्णिकवाद का योग था और भारतीय संदर्भ में इसे वाणिज्य वाणिज्यिक पूंजीवाद के नाम से भी जाना जाता है। इस काल में कंपनी के भारत में दो मुख्य लक्ष्य थे। क्या लक्ष्य थे? एक तो आप देखेंगे भारत के साथ व्यापार पर एकाधिकार प्राप्त करना, कि हमारा ही एक तरह से राज हो, हम ही व्यापार करें। और इसका अर्थ था कि अन्य अंग्रेजी व यूरोपीय व्यापारियों व व्यापारिक कंपनियां भारत माल, भारतीय माल को खरीदने व बेचने में ईस्ट इंडिया कंपनी की मुका, का मुकाबला ना कर सकें और साथ ही भारतीय व्यापारी भी ऐसा ना कर सकें। और इस व्यापारिक एकाधिकार ने ईस्ट से ईस्ट इंडिया कंपनी जितना सस्ता हो सके उतने सस्ते में भारतीय माल खरीद खरीद सकती थी और विश्व बाजार में ऊंचे से ऊंचे दाम पर बेच सकती थी। इसको भी एक उदाहरण के जरिए समझाने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए कि देखिए आप लोग कोई व्यापार करते हैं, किसी सामान का व्यापार देख लीजिए। मान लीजिए कि दूध बेचते हैं आप लोग, दूध का व्यापार करते हैं और आप सोचिए कि आप जिस क्षेत्र में बेचते हैं आप ही के पास गाय भैंस पली हुई है और केवल आप ही हैं उस क्षेत्र में दूध बेचने वाले, और ये आप देखिए कि खरीदने वाले आप ही हैं और कोई खरीदता ही नहीं दूध, तो आप अपनी मर्जी के हिसाब से जितना सस्ता आपको खरीदना होगा और उतना आप सस्ता खरीदेंगे और हाँ आप ही बेचने वाले हैं अकेले एकमात्र, तो आप जितना महंगा हो सकता है उतना महंगा बेचेंगे। तो यही अंग्रेजों ने भी किया। इनका दूसरा लक्ष्य था भारत की सत्ता पर नियंत्रण स्थापित कर राजस्व नियंत्रित करना और इससे भारत के विभिन्न क्षेत्रों में विजय प्राप्त करने की प्रेरणा दी। और इस काल या अवस्था में भारी मात्रा में भारत से कच्चे माल का निर्यात ब्रिटेन के उद्योगों को समृद्ध करने हेतु किया गया।
और इस दौर में भारत में ब्रिटिश उपनिवेशवाद की कुछ मुख्य विशेषताएं निम्नलिखित थीं। कंपनी की राजनयिक राजनीतिक विजय के कारण कंपनी को भारतीय राजस्व वसूल वसूली का अधिकार मिला और वसूल किए गए राजस्व के अधिकतम हिस्से को कंपनी ने भारतीय व्यापार में विनियोजित किया, जिससे कंपनी को अधिकतम लाभ मिला। अभी आप देख रहे हैं क्या होता था कि ये लोग कंपनी, जो भी कंपनी रहते थे या व्यापारी रहते थे अंग्रेज, तो वो क्या करते थे, ब्रिटिश व्यापारी उनकी बात करें तो वो अपने यहाँ से धन ले आते थे, यहाँ से खरीदते थे, यहाँ बिजनेस करते थे, तब आप देखें कि अपने देश में जो भी फायदा होता था या सामान भेज पाते थे। लेकिन अब आप देखिए यहीं से पैसे की उगाही कर रहे हैं, यहीं से आप देखिए व्यापार कर रहे हैं और आप देख रहे हैं कि उन्हें अधिकतम लाभ भी हो रहा है, अब पैसा भी लाने नहीं पड़ रहा है और अपने विदेश, अपने देश में भेज रहे हैं। भारतीय उत्पादों की निर्यात में वृद्धि हुई और किंतु निर्यात में वृद्धि का लाभ भारतीयों को नहीं वरन कंपनी को मिला, क्योंकि कंपनी ने उन्हें अपने हित में कार्य करने के लिए बाध्य किया, उनका शोषण किया। और उपनिवेशवाद के इस काल में भारतीय उपनिवेश उपनिवेश में प्रशासन, न्याय व्यवस्था, व्यापार प्रबंधन एवं आर्थिक संगठन आदि के क्षेत्र में कंपनी द्वारा कोई विशेष परिवर्तन नहीं किए गए और उन्हीं प्रचलित व्यवस्थाओं में शोषण को लागू करने का प्रयास किया गया। क्या किया गया? प्रयास किया गया किया गया। और आगे आप देखेंगे कि प्रथम अवस्था पर टिप्पणी करते हुए मद्रास राजस्व बोर्ड के अध्यक्ष जॉन सुलिवान ने कहा कि हमारी व्यवस्था बहुत कुछ स्पंज की तरह काम करती है, जिसके जरिए गंगा तट से सारी अच्छी वस्तुएं को सोख लिया जाता है और टेमस नद, टेमस नदी के किनारे लाकर उसे निचोड़ दिया जाता है। यानी कि समझ रहे हैं, भारत से ले जाकर अपने देश रख के आ रहे हैं। 1765 में से 1772 के काल को के एम पन्निकर ने बंगाल में डाकुओं के राज्य का काल कहा था। हो सकता है कि ये पूछ ले या आंसर राइटिंग कर रहे हो आप लोग, तब भी इस पॉइंट को डाल सकते हैं। के एम पन्निकर ने कहा था ये बंगाल में डाकुओं के राज्य का काल 1765 से 1772 तक। द्वितीय अवस्था आप देखेंगे 1813 से 1860 के बीच। 1813 तक ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति संपन्न हो चुकी थी और वहां एक ऐसे उद्योगपति वर्ग का उद्भव हो चुका था जो राजनीति को प्रभावित करने की स्थिति में था और इस नवोदित पूंजीपति वर्ग ने स्पष्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार पर आपत्ति जताई और राजनीतिक शक्ति के प्रयोग द्वारा उसे सीमित करने में सफलता भी पाई। 1773 से 1813 तक के विभिन्न चार्टर एक्ट के द्वारा कंपनी कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार क्रमशः खत्म होता गया और 1813 के उपरांत भारत में मुक्त व्यापार का काल प्रारंभ हो जाता है। इस चरण या अवस्था को औद्योगिक पूंजीवाद के नाम से आप लोग जानते हैं। और इस दौर में ब्रिटिश उत्पादों के भारत में निर्बाध प्रवेश को एक हथियार के रूप में इस्तेमाल किया गया और ब्रिटेन के पूंजीपतियों की सहायता के लिए भारत में मौजूद ब्रिटिश सरकार के प्रभावों का उपयोग किया गया। मुक्त व्यापार व्यापार की इस इस दौर इस दौर में ब्रिटेन द्वारा भारत से दो प्रमुख पूंजीवादी लक्ष्यों की पूर्ति का लक्ष्य रखा गया। ब्रिटेन के नवोदित उद्योगों को भारत से कच्चा माल उपलब्ध कराना और भारत को इन उद्योगों के उत्पादित माल का बाजार बनाना। यानी कि कहने का मतलब सीधा सही है कि हमारे यहाँ से कच्चा माल ले जा रहे हैं और आप देखें कि उसे एक तरह से आप देखिए कि माल अच्छा जो भी उत्पादन करके वो भारत में बाजार में बेचने के लिए आ रहे हैं, उन्हें दोहरा लाभ हो रहा है, सस्ते में खरीद रहे हैं, उसमें कुछ सुधार करके लौट के भारत आ रहे हैं। यानी कि आप देखिए एक तरह से आप सोच लीजिए, आपने देखा होगा दूध डेयरी वाला आता है। अब आप लोग ये ना कहने लगे कि दूध का हर बार उदाहरण क्यों देता हूँ, एक हाँ मुझे लगता है कि सभी जानते हैं इसलिए दे देता हूँ। दूध आपने देखा होगा कि आप दूध डेयरी वाला दूध ले जाता है और आपने देखा होगा कि आपसे सस्ता ले जाता है और वो वहाँ केक बना देता है, उसका खोबा बना देता है, घी बना देता है, मक्खन बना देता है, दही बना देता है और आप देखते होंगे कि वो महँगा बेच देता है और आप लोगों को ही बेच देता है। समझ रहे हैं आप लोग? तो यही अंग्रेजों ने भी किया। इन लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए ऐसी नीतियाँ बनाई गई जिससे भारतीय पारंपरिक व्यवस्था में बदलाव हो और भारतीय लोगों में ब्रिटिश उत्पादों के प्रति रुचि उत्पन्न हो। इस दौर में उपनिवेशिक हितों को पूर्ण करने वाली व्यवस्था की मुख्य विशेषताएँ थी। इसमें आप देखेंगे औद्योगिक क्रांति ने भारत और ब्रिटेन के आर्थिक संबंधों को परिवर्तित कर दिया। अब ब्रिटेन को व्यापार द्वारा नहीं बल्कि उद्योग जनित लाभ की आवश्यकता थी और भारत में विद्यमान व्यापक व्यवस्था को पूर्ण रूप से बदलने की आवश्यकता महसूस की गई। भारत में 1800 से लेकर 1850 के बीच के समय को अनौद्योगिकरण का काल कहा जाता है, जबकि ब्रिटेन के लिए औद्योगिक क्रांति का काल था। इस काल में भारतीय हस्तशिल्प और परंपरागत उद्योग धंधों का पतन हुआ। अब आप देखिए पतन इसलिए हुआ, आप सोचिए कि एक चटाई मान लीजिए आप लोग या कोई कपड़ा बनाने की बात कर लीजिए, अब बुनकर क्या करेंगे, हाथ से बनाएँगे तो आपने देखा होगा लंबा समय लगेगा और मशीन से आपने देखा होगा बहुत कम ही समय में बन जाएगा। तो आप देखिए कि और वो कंपनी जो मशीनों से बनाते थे वो सस्ते बेचते थे। तो आप देखिए कि जो हमारे परंपर पारंपरिक थे, हस्तशिल्प थे, वो कहाँ उनके से टक्कर दे पाएँगे, प्रतिस्पर्धा कर पाएँगे। भारतीय हस्तशिल्प के पतन पर भारतीय गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक ने टिप्पणी करते हुए कहा कि इस दुर्दशा का व्यापार के इतिहास में जोड़ नहीं है, भारतीय बुनकरों की हड्डियाँ भारत के मैदानों में बिखरी पड़ी हैं। तो इसको भी इस तरह के कथन भी कई बार आप देखते हैं कि पूछ लेता है आपसे। मुक्त व्यापार नीति को जारी रखने और अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए ब्रिटेन से भारत आने वाली सभी वस्तुओं पर आयात कर या पूर्णतः समाप्त कर दिए गए या अत्यंत कम रखे गए। मुक्त व्यापार का मतलब होता है, अभी भी तो आप लोग सुनते रहते हैं समझौता हो रहा है मुक्त व्यापार का, यानी कि मतलब कि हम तुम्हारी वस्तुओं पर कोई टैक्स नहीं लगाएँगे और आप हमारी वस्तुओं पर कोई टैक्स मत लगाइएगा। और इससे क्या लगता है कि आप देखिए कि मतलब हमारे देश में जो आएगी हमें बनाने में दस रुपये लग रहा है और आप देखिए कि अगर विदेश से आ रहा है और वो आठ रुपये में बना रहा है, बेच रहा है यहाँ, तो आप देखिए कि हम लोग कहाँ से, हमारे यहाँ के जो उद्योग धंधे होंगे वो कहाँ तक प्रतिस्पर्धा कर पाएँगे।
और परंतु यह मुक्त व्यापार एक मार्गी था और अतः ब्रिटेन से भारत को निर्यात होने वाली वस्तुएं तो शुल्क मुक्त थी, लेकिन भारत से ब्रिटेन होने वाली वस्तुओं पर उच्च दरों वाले शुल्क आरोपित किए जाते थे। इससे दो लाभ होते थे। पहला, ब्रिटेन के घरेलू उद्योग भारत की कुशल कारीगरी से बनी वस्तुओं से सुरक्षित रहते थे। दूसरी तरफ ब्रिटिश वस्तुओं के लिए भारतीय व्यापार खुला हुआ था। कहने का सीधा सा मतलब है कि आप देखिए, आपके यहाँ से कोई वस्तु आ रही तो आप हमारे यहाँ कोई टैक्स नहीं लिया जा रहा है, आप जो चाहें जिस तरह से चाहें बेच सकते हैं। लेकिन हम आपके यहाँ बेचने जा रहे हैं तो आप उस पर उच्च दर से टैक्स लगा दे रहे हैं, कर लगा दे रहे हैं। तो आप देखिए कि महंगी हो जाएगी वो वस्तु, तो कौन खरीदेगा आपकी मार्केटों में। भारत में भूमि बंदोबस्त, प्रशासन और विभिन्न आर्थिक नीतियों नीतियां लागू कर भारत को ब्रिटिश मुक्त व्यापार के योग्य बनाना बनाया गया। और स्थायी नहरों के विकास तथा Railway की व्यवस्था द्वारा कच्चे माल को बंदरगाहों तक पहुंचाने और तैयार माल को आंतरिक क्षेत्रों तक लाने की व्यवस्था की गई। और विस्तृत एवं व्यापक प्रशासन द्वारा भारत के दूरगामी तथा आंतरिक क्षेत्रों तक ब्रिटिश व्यवस्था की पहुंच बनाई गई और भारतीय कानून व्यवस्था में परिवर्तन करके ब्रिटिश पूंजीपतियों को सुरक्षा की गारंटी दी गई। क्या दी गई? गारंटी दी गई। देखिए, इन्होंने जो भी काम किया हमारे देश में, चाहे फिर आप देखिए कि Railway की बात हो, अब आप देखिए कि दूर दूर से कोई भी व्यवस्था लाने की, सामान लाने की बात हो, अपने हिसाब से इन्होंने किया। क्या किया? अपने हिसाब से किया। और और विस्तृत एवं व्यापक प्रशासन द्वारा आप देखेंगे भारत के दूरगामी तथा आंतरिक क्षेत्रों तक ब्रिटिश व्यवस्था की पहुंच बनाई गई और भारतीय कानून व्यवस्था में परिवर्तन करके ब्रिटिश पूंजीपतियों को सुरक्षा की गारंटी दी गई। अपने हिसाब से कानून बना रहे हैं। आर्थिक लेन देन को आसान बनाने के लिए आधुनिक डाक और टेलीग्राफ व्यवस्था विकसित की गई। देखिए, अपने फायदे के लिए सब कुछ कर रहे हैं। भारत जैसे विशाल देश के प्रशासन को कुशल ढंग से संचालित करने के लिए आधुनिक शिक्षा की आधारशिला रखी गई। भारत में भारत से अतिरेक धन को ब्रिटेन स्थानांतरित किया जाना इस अवस्था में भी उपनिवेशवाद का प्रमुख लक्षण बना रहा। इस दौर में भारतीय संस्कृति और समाज की तीव्र आलोचना की गई तथा ब्रिटिश शासन को भारत में सभ्यता के प्रसार के साधन के रूप में उपयोग किया गया। अंग्रेजों को इससे दो लाभ हुए। भारतीय समाज का पश्चिमीकरण हुआ, जिससे भारत को ब्रिटिश वस्तुओं के बाजार के रूप में परिवर्तित कर दिया और इसके पश्च इसने पश्चिमी सभ्यता के वाहक ब्रिटिश साम्राज्य को भारत में शासन करने का नैतिक आधार भी प्रदान किया। क्या आधार भी प्रदान किया। फिर आप देखेंगे तीसरी अवस्था आती है, ये 1860 से लेकर 1947 के बीच। विश्व अर्थव्यवस्था में 1860 तक आए परिवर्तनों के परिणाम स्वरूप भारत में उपनिवेशवाद उपनिवेशवाद की तृतीय अवस्था का आरंभ क्या आरंभ प्रारंभ होता है। और आप देखेंगे इस चरण या अवस्था को पूंजी वित्तीय पूंजीवाद का काल भी कहा जाता है। इस अवस्था में के प्रारंभ होने के कुछ बुनियादी कारण थे। औद्योगिक क्रांति की यूरोप एवं अमेरिका के देशों में प्रसार के कारण ब्रिटेन की औद्योगिक श्रेष्ठता समाप्त हो गई। क्या हो गई? समाप्त हो गई।
और आप देखेंगे नवीन शक्ति के साधनों, बिजली, पेट्रोलियम के प्रयोग से नवीन तकनीकी क्रांति का उदय हुआ तथा परिवर्तन परिवहन के अंतर्राष्ट्रीय साधनों में क्रांति के कारण विश्व बाजार का अधिक एकीकरण हुआ। और उपनि आप देखेंगे उपनिवेशों से पूंजी के अधिकाधिक दोहन के परिणाम स्वरूप पूंजीवादी देशों में बड़ी मात्रा में पूंजी का संचय हुआ और अब इस पूंजी के निवेश के लिए पुनः एक प्रतिस्पर्धा शुरू हुई और जिसमें आप देखेंगे उपनिवेशवाद का वित्तीय पूंजीवाद के द्वारा शोषण किया गया और इस प्रकार वित्तीय पूंजीवाद ने पुनः विश्व के विभाजन और नव उपनिवेशीकरण की प्रक्रिया को जन्म दिया, जो भारत में 1860 के बाद प्रारंभ हुई। क्या 1860 के बाद प्रारंभ हुई। ब्रिटिश शासन का भारतीय अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव? ये आप देखिए 18वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में भारत की आर्थिक स्थिति, आप ये map भी आप लोगों को याद रख लिया करिएगा। भारत में उपनिवेशवाद की इस अवस्था के दौरान संसार में ब्रिटेन की स्थिति को प्रतिद्वंदी पूंजीवादी देशों द्वारा लगातार चुनौती दी गई थी। भारत पर अपना नियंत्रण दृढ़ करने के लिए कि अब इसने सशक्त प्रयत्न किया। उदारवादी साम्राज्यवादी नीतियां अब प्रतिक्रियात्मक साम्राज्यवादी नीतियों में परिवर्तित हो गईं। यह लिटन, डफरिन, ला, लांसडाउन, कर्जन के वायसराय के काल में प्रतिबिंबित हुआ और प्रतिद्वंदियों को बाहर रखने के लिए तथा ब्रिटिश पूंजी को भारत में आकृष्ट करने व इसे सुरक्षा प्रदान करने के लिए भारत में ब्रिटेन द्वारा पूंजी, Railway, भारतीय सरकार के ऋण व्यापार व कुछ हद तक बागान, कोयला खान, जूट कारखानों, जहाजरानी और बैंकिंग में लगाई जाने लगी। और इस दौर में इस दौर में पुनः पूंजीवादी संघर्ष प्रारंभ हुआ और प्रारंभ हुआ और जिसे ब्रिटेन के साम्राज्य की सुरक्षा में भारत ने महत्वपूर्ण भूमिका भी अदा की। ब्रिटेन ने इस नव उपनिवेशवाद की अवस्था में भारत पर अधिक तीव्र नियंत्रण की शुरुआत की और अधिक मजबूत कार्यकुशल एवं व्यापार प्रशासन निरंकुश किंतु पित्तवत तानाशाही और कट्टरवादी और प्रतिक्रियावादी ताकतों को पेशा देने की नीति द्वारा भारत पर अपने राजनीतिक अधिकार को स्थायी रखने का प्रयास भी किया गया। किनके द्वारा? अंग्रेजों को द्वारा। उपनिवेशवाद की तीन तृतीय अवस्थाओं की विशेषताएं अगर आप देखना चाहें तो ये हैं। भारत में ब्रिटिश पूंजी की सुरक्षा अब ब्रिटिश उपनिवेशवाद का पहला लक्ष्य बन गया। एशिया और अफ्रीका में भी ब्रिटिश साम्राज्य की सुरक्षा विस्तार और सुदृढ़ीकरण के लिए भारतीय सेना का प्रयोग प्रयोग किया गया और भारत पर अपने साम्राज्य को अधिकाधिक व्यापक बना बनाकर भारत के आर्थिक आत्मनिर्भरता के प्रयास को दबाया गया। भारत में पनप रही स्वशासन और राजनीतिक स्वतंत्रता की इच्छा को पूरी तरह दमन द्वारा कुचलने की नीति अपनाई गई। और आप समझते हैं जो राजद्रोह को कानून है अभी काफ़ी चर्चा में बना हुआ है, ये भी आप देखिए इसी के समय आता है, इसी के इसी समय में। और आप देखिए कि जो आवाज़ उठा रहे थे, आज़ादी की मांग कर रहे थे, आंदोलन कर रहे थे, उन्हें कुचलना इनका मेन उद्देश्य हो गया। रानी लक्ष्मीबाई आप देखिए अठारह सौ सत्तावन के, के समय ही आपने देखा होगा। और अठारह से सार्वजनिक उद्यम के रूप में Railway का विकास होने लगा। 1880 के बाद प्राइवेट कंपनियों और सरकार दोनों ने मिलकर Railway लाइन बिछाने का काम शुरू कर दिया। Railway के बाद सर्वाधिक पूंजी वाणिज्यिक फसलों के विकास में लगाई गई और 1860 के बाद भारत में बड़े पैमाने पर पूंजी निवेश की शुरुआत हुई, जिसमें प्रमुख क्षेत्र थे Railway हो, सड़क हो, सिंचाई हो, सार्वजनिक हो, ऋण हो, चाय हो, काफ़ी हो, रबड़ हो, कोयला हो, जहाजरानी हो, बैंकिंग हो। और 1916 में थॉमस हॉलैंड की अध्यक्षता में प्रथम औद्योगिक आयोग की स्थापना भी हुई है। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि हमारे देश में प्रथम औद्योगिक आयोग की स्थापना कब हुई थी और प्रथम औद्योगिक आयोग की, तो ये थॉमस हॉलैंड की अध्यक्षता में 1916 में। अक्टूबर 1921 में इब्राहिम रहीमतुल्ला के नेतृत्व में प्रथम राजस्व आयोग का गठन किया गया था। ये भी याद रखिएगा। वनडे एग्जाम में तो आप देखिए इस तरह के क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है, क्या कर लेता है, कई बार पूछ लेता है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना होगा, रखना होगा या नहीं। उत्तर पूर्वी उत्तरवर्ती मुगल शासकों द्वारा तत्कालिक यूरोपीय व्यापारियों को दी गई उदारता उदारतापूर्वक रियायतों ने स्वदेशी व्यापारियों के हितों को नुकसान पहुंचाया, जिससे यहाँ के घरेलू उद्योग प्रभावित हुए। प्लासी और बक्सर के युद्ध के बाद अंग्रेजों ने बंगाल की समृद्धि पर अपना पूरा अधिकार जमा लिया और परिणाम स्वरूप भारतीय अर्थव्यवस्था अधिशेष और आत्मनिर्भरता की अर्थव्यवस्था से औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था में परिवर्तित हो गई। और प्लासी के युद्ध के बाद आप देखेंगे बंगाल के अंतर्देशीय व्यापार में अंग्रेजों की भागीदारी बढ़ गई। कंपनी के कर्मचारियों ने उन वस्तुओं जैसे नमक, सुपारी, तंबाकू के व्यापार पर भी अधिकार कर लिया और जिसका व्यापार उनके लिए प्रतिबंधित था। क्या था? प्रतिबंधित था। भारतीय अर्थव्यवस्था को ब्रिटिश उपनिवेश औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था में परिवर्तित करने के पीछे ब्रिटिश सरकार का मुख्य उद्देश्य था कि अपने उद्योगों के लिए कच्चा सस्ता माल प्राप्त करना और अपने उत्पादों को भारतीय बाजार में ऊंची कीमतों में पर बेचना। भारत में ब्रिटिश उपनिवेशवाद की नींव सत्रह सौ सत्तावन की प्लासी के युद्ध के बाद पड़ी और जिसका प्रारंभिक उद्देश्य यहाँ के उन साधनों को अपने कब्जे में लेना था जिससे प्राप्त माल इंग्लैंड तथा अन्य यूरोपीय देशों में सरलता से बेचा जा सके। प्लासी के युद्ध से पूर्व जहां ब्रिटेन को भारत से वस्तुओं को क्रय करने हेतु भुगतान सोने और चांदी में करना पड़ता था, इस लाइन को आप लोग ध्यान से पढ़िएगा। और वहीं इस युद्ध के बाद ब्रिटेन को भुगतान के लिए सोने चांदी की आवश्यकता नहीं रही, अब वह भुगतान यहीं से वसूल किए गए धन से करने लगे। पहले सोना चांदी ला रहे थे हमारे यहाँ से जो भी भुगतान करना होता था, अब आप देख रहे हैं यहीं से वसूल रहे हैं और यहीं व्यापार कर रहे हैं, अपने देश में भेज रहे हैं, तो दोहरा लाभ होने लगा। उपनिवेशवाद के प्रथम चरण जिसकी शुरुआत प्लासी के युद्ध के बाद होती है, में में ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारतीय व्यापार पर पूर्ण पूर्ण रूप से कब्जा कर लिया। उपनिवेशवाद के प्रथम चरण में कंपनी ब्रिटेन तथा यूरोप के अन्य देशों को कम कीमत पर तैयार भारतीय माल का निर्यात कर अच्छी कीमतें वसूल वसूलती थी। और आप देखेंगे उपनिवेशवाद के इस चरण में बंगाल व अन्य प्रांतों से वसूल गए वसूले गए भू राजस्व के बचे हुए हिस्से से भारतीय माल को खरीदा जाता था और उसे अन्य देशों को अच्छी कीमतों पर निर्यात किया जाता था। यानी कि हर तरह से शोषण करना है उद्देश्य और लाभ कमाना है। सत्रह सौ सत्तावन के बाद कंपनी द्वारा भारत से निर्यात किए जाने वाले वाले माल के बदले कुछ भी नहीं लौटाया गया। इस तरह प्रतिवर्ष भारतीय माल और संपत्ति का दोहन होता रहा और परिणाम स्वरूप इंग्लैंड अधिक अमीर और भारत अधिक गरीब होने लगा। हम लोग सोने की चिड़िया कहा जाता था। और सत्रह सौ से सत्रह सौ सत्तावन के मध्य कंपनी की नीति में परिवर्तन आया। वह अपने पड़ोसी अपने देसी उद्योगों को संरक्षण प्रदान करने लगी और सत्रह सौ में अंग्रेजी अंग्रेज सरकार ने एक कानून बनाकर इंग्लैंड में विदेशी वस्तुओं के प्रयोग पर प्रतिबंध लगा दिया। क्या कर दिया? प्रतिबंध लगा दिया। और उसके बाद आप देखेंगे भू राजस्व व्यवस्था देख लीजिए। उपनिवेश काल से पूर्व भारतीय अर्थव्यवस्था कृषि जन अर्थव्यवस्था थी, लेकिन अंग्रेजों ने यहाँ के परंपरागत कृषि ढांचे को नष्ट कर दिया और अपने फायदे के लिए भू राजस्व निर्धारण और संग्रहण के लिए नए तरीके लागू किए गए। अभी तक आप देखिए कि किसानों से जो भी शासक रहते थे वो टैक्स तो वसूलते थे, कर तो वसूलते थे, लेकिन आप देखिए कि वो उन्हें किसानों को एक तरह से छूट मिली हुई थी, वो जिस तरह से खेती खेती करना चाहे कर सकते थे। लेकिन अंग्रेजों के समय आप देखिए अलग ही व्यवस्था हो गई, नए नए कानून लाने लगे, तरीके ढूँढने लगे और आप देखिए वो नील की खेती पर ज़्यादा जोर देने लगे कि आप अपनी मर्जी से खेती भी नहीं कर सकते हैं, कौन सी फसल आपको बोनी है। और आप देखेंगे प्लासी के युद्ध के पश्चात बंगाल की दीवानी प्राप्त करने के बाद कंपनी के गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स ने सत्रह सौ बहत्तर में बंगाल में फार्मिंग सिस्टम इजारेदारी प्रथा की शुरुआत भू राजस्व की वसूली के लिए की। और फार्मिंग फार्मिंग सिस्टम के अंतर्गत कंपनी किसी क्षेत्र या जिले के भू क्षेत्र से राजस्व वसूली की जिम्मेदारी उसी उसे सौंपती थी जो सबसे अधिक बोली लगाता था। और क्लाइव के समय में भी भू राजस्व का वार्षिक बंदोबस्त होता था, जिसे हेस्टिंग्स ने बढ़ाकर पाँच वर्ष का कर दिया। और फार्मिंग सिस्टम का भूमि को लगान वसूली हेतु ठेके पर दिए जाने की प्रथा कल कालांतर में बंगाल पर बुरा प्रभाव पड़ा और किसानों का शोषण बढ़ा और वे भुखमरी तक पहुँच गए। क्या हो गए? भुखमरी तक पहुँच गए। भारत में अंग्रेजों ने तीन प्रकार की लगान पद्धति अपनाई थी। जमींदारी पे था, इसमें समस्त भूमि का आप देखेंगे उन्नीस प्रतिशत क्षेत्र पर लागू था। रैयतबाड़ी पे था, समस्त भूमि के इक्यावन परसेंट क्षेत्र पर यह लागू थी। महालवाड़ी पे था, ये समस्त भूमि के तीस परसेंट क्षेत्र पर लागू थी। तो इनको भी जरूर याद रखिएगा, क्या रहता है कई बार क्वेश्चन इनसे भी पूछ लेता है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं स्थायी भूमि बंदोबस्त, या जिसे आप लोग जमींदारी प्रथा कहते थे। क्या कहते थे? जमींदारी प्रथा के नाम से जानते थे। तो गवर्नर जनरल कॉर्नवालिस के समय एक दल दस साला बंदोबस्त लागू किया गया, दस साला, और इस सत्रह सौ तिरानवे में स्थायी बंदोबस्त में परिवर्तन कर दिया गया था। और बंगाल में आप देखेंगे तो स्थायी बंदोबस्त का विचार सर्वप्रथम वॉरेन हेस्टिंग्स के समय में फिलिप फ्रांसिस नामक जिलाधिकारी द्वारा प्रस्तुत किया गया था, परंतु कार्यान्वित नहीं हो सका था उस समय।
और आप देखेंगे इसके अंतर्गत समूचे ब्रिटिश भारत के क्षेत्रफल का लगभग 19 परसेंट प्रतिशत हिस्सा शामिल था। इसमें आप देखेंगे बंगाल शामिल था, बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश के वाराणसी, उत्तरी कर्नाटक के क्षेत्रों में भी ये लागू था। इस व्यवस्था के अंतर्गत जमींदार जिन्हें भूस्वामी के रूप में मान्यता प्राप्त थी को अपने क्षेत्र में भू राजस्व की वसूली का वसूली कर उसका दसवां अथवा ग्यारहवां हिस्सा अपने पास रखना होता था और शेष कंपनी के पास जमा करना होता था। एक तरह से कहने का मतलब आप समझ रहे हैं, इस व्यवस्था के अंतर्गत जमींदारी, जमींदार जो जिन्हें भूमि स्वामी के रूप में मान्यता दी गई थी वो अपने क्षेत्रों से कर इकट्ठा करते थे टैक्स और दसवां उस टैक्स का दसवां ग्यारहवां हिस्सा अपने पास रख लेते थे और उसके शेष क्या करते थे, कंपनी को दे देते। और इस व्यवस्था के अंतर्गत जमींदारी काश्तकारों ने मन से मनचाहा काश्तकारों से मनचाहा लगान वसूला वसूल करता था और समय से लगान ना देने वाले काश्तकारों से जमीन भी वापस छीन ली जाती थी। तो जो जमींदार थे वो भी इतने ईमानदार नहीं थे। अब आप देखिए कि उन्हें अपने क्षेत्र से एक तरह से जिस तरह से मनचाहा जो भी लगान वसूलना है, कर वसूलना है, वसूल रहे हैं और आप देख रहे हैं कि जो नहीं दे पा रहा है उनकी जमीन भी वापस ले ले रहे हैं, छीन ले रहे हैं। और इसमें अगर आप देखें बंगाल जमींदारों के स्वामित्व संबंधी अधिकारों का कर्ण वालिस जॉन्स और, और फिलिप फ्रांसिस ने समर्थन किया, जबकि ग्रेम्स ग्रांट ने इसका विरोध किया था। और इस व्यवस्था के लाभ के रूप में कंपनी की आय का एक निश्चित हिस्सा तय हो गया और जिस पर फसल नष्ट होने का कोई असर नहीं पड़ा था। और फिर आप देखेंगे दूसरा लाभ स्थायी भूमि बंदोबस्त से यह हुआ कि जमींदार के रूप में कंपनी को एक ऐसे वर्ग का सहयोग मिला जो लंबे समय तक कंपनी के प्रति निष्ठावान बना रहा। स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था के अंतर्गत जमींदारों को भूमि का पूर्ण स्वामी स्वीकार कर लिया गया। सत्रह सौ चौरानवे का सूर्यास्त कानून यह घोषित किया गया इसमें कि यदि पूर्व निर्धारित तिथि के सूर्यास्त तक सरकार को लगान या उसका कुछ भाग नहीं दिया गया तो जमींदारों के विरुद्ध कड़ी कानून कानूनी कार्रवाई की जाएगी और उसकी संपत्ति भी जब्त कर ली जाएगी। तो इस कानून सूर्यास्त कानून के बारे में भी याद रखिएगा। स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था को 1955 में बने West Bengal acquisition of e state act के द्वारा समाप्त कर दिया गया था आज़ादी के बाद 1955। अब रैयतवाड़ी व्यवस्था देख लीजिए। अंग्रेज अंग्रेजों द्वारा भारत में भू राजस्व वसूली हेतु लागू की गई यह दूसरी व्यवस्था थी जिसका जन्मदाता टॉमस टॉमस मुनरो और कैप्टन रीड को माना जाता है। और सत्रह सौ बानवे में रैयतवाड़ी व्यवस्था को सर्वप्रथम तमिलनाडु के वारा महल जिले में लागू किया गया। और तमिलनाडु के अलावा यह व्यवस्था मद्रास, बंबई के कुछ हिस्से, पूर्वी बंगाल, आसाम, कुर्ग के कुछ हिस्से में लागू थी। और इस व्यवस्था के अंतर्गत कुल ब्रिटिश भारत के भू क्षेत्र का इक्यावन परसेंट शामिल था, तो ये ज़्यादा भूमि थी इसके अंडर में। रैयतबाड़ी व्यवस्था के अंतर्गत रैयतों को भूमि का मालिकाना अधिकार दिया गया था और जिसके द्वारा ये प्रत्यक्ष रूप से, सीधे या व्यवस्थित रूप से सरकार को भू राजस्व का भुगतान करने के लिए उत्तरदायी थे।
और इसमें देखिए, उसमें आप लोगों ने देखा जमींदार नियुक्त किए गए थे और रैयतवाड़ी व्यवस्था के अंतर्गत रैयतों को भूमि का मालिकाना अधिकार दे दिया गया और जिसके द्वारा ये प्रत्यक्ष रूप से सीधे व्यवस्थित रूप से सरकार को भू राजस्व का भुगतान कर रहे हैं। अब बीच में कोई बिचौलिया नहीं है इसमें। रैयतवाड़ी व्यवस्था में कृषक ही भूस्वामी होता था, जिसे भूमि का उपज का पचपन प्रतिशत से तैंतीस प्रतिशत के बीच लगान कंपनी को अदा करना होता था। और इस व्यवस्था के अंतर्गत लगान की वसूली कठोरता से की जाती थी तथा लगान की दर भी काफी ऊंची थी, जिसका परिणाम यह हुआ कि कृषक महाजनों के चंगुल में फंसता गया, जो कालांतर में महाजन और किसानों के मध्य संघर्ष का कारण बना। एक आप देखिए कि महाजन कहने का मतलब आप सभी जानते हैं क्या होता है ना, कि आप देखिए उन्हें कर देना है, फसल तैयार नहीं हुई, बर्बाद हो गई, तो आप देखिए जो महाजन हुआ करते थे, साहूकार हुआ करते थे, उनसे ये उधार लेते थे, तो उनके चक्कर में फंसने लगे, तो ये हाल रहा। आगे आप देखेंगे प्रत्येक तीस वर्षों के बाद लगान अदायगी की समीक्षा की जाती थी। रैयतवाड़ी व्यवस्था के मुख्य दो उद्देश्य थे, एक भू राजस्व की नियमित वसूली और दूसरी रैयतों की स्थिति में सुधार। पहला उद्देश्य अवश्य पूरा हुआ लेकिन दूसरा नहीं हुआ। अठारह सौ छत्तीस के बाद रैयतवाड़ी व्यवस्था में विनगेट और गोल्ड स्मिथ द्वारा कुछ सुधार भी किया गया। परिणाम स्वरूप उर्वरता तथा फसल की उर्वरता के आधार पर लगान का निर्धारण किया गया और जिससे कृषकों और कंपनी दोनों पर अनुकूल प्रभाव पड़ा, थोड़ा फायदा हुआ। कठोरतापूर्वक लगान वसूल के विरुद्ध दक्कन में अठारह सौ पचहत्तर में अनेक कृषक विद्रोह भी हुए, जिसके परिणाम स्वरूप सरकार को अठारह सौ उन्यासी में दक्कन कृषि कृषक राहत अधिनियम भी पारित करना पड़ा। फिर आप देखेंगे महालवाड़ी महालवाड़ी बंदोबस्त। महालवाड़ी व्यवस्था पंजाब में जमींदारी व्यवस्था का ही एक संशोधित रूप था। इस व्यवस्था का जन्मदाता हाल्ट मैकेंजी को माना जाता है, ये भी याद रखिए। इस व्यवस्था में भू राजस्व का निर्धारण महाल या समूचे ग्राम के उत्पादन के आधार पर किया जाता था और महाल के समस्त कृषक भूस्वामी के भू राजस्व का निर्धारण संयुक्त रूप से किया जाता था मिलकर, जिससे गांव के लोग अपने मुखिया या प्रतिनिधियों के द्वारा एक निर्धारित समय सीमा के अंदर लगान की अदायगी की जिम्मेदारी अपने ऊपर ले लेते थे। तो मिलजुल कर एक तरह से अपने एक मुखिया को दे दे रहे। महालवाड़ी व्यवस्था ब्रिटिश भारत के कुल क्षेत्रफल के तीस प्रतिशत हिस्से पर लागू थी और इस व्यवस्था के अंतर्गत दक्कन के उच्च जिले, उत्तर भारत संयुक्त प्रांत, आगरा, अवध, मध्य प्रांत, पंजाब के कुछ हिस्से भी आपके शामिल थे। और सर्वप्रथम आप देखेंगे इसी व्यवस्था में भू राजस्व निर्धारित करने के लिए मानचित्रों तथा पंजीयनों के प्रयोग की व्यवस्था की गई और यह योजना मार्टिन बर्ड के निर्देशन में तैयार की गई थी और जिन्हें उत्तरी भारत में उत्तरी भारत में भूमि कर व्यवस्था का प्रवर्तक भी माना जाता है मार्टिन बर्ड को। अब आप देखेंगे कि कृषि का वाणिज्यीकरण यानी कि कृषि का व्यवसायिकरण। वाणिज्यीकरण फस, फसलों से जहां व्यापारी वर्ग व सरकारी कंपनी को अनेक तरह के लाभ मिले, वहीं किसानों का और गरीबों का शोषण हुआ इससे। और आप लोगों ने देखा होगा, सुना भी होगा, नील की खेती। आप देखिए कि जबरदस्ती कौन अंग्रेज नील की खेती करवाते थे किसानों से, और आप देखते थे कि नील का उस समय व्यापार कुछ ज़्यादा ही था। व्यापारी वर्ग खड़ी फसलों को खेत में ही कम कीमत पर क्रय क्रय कर लेता था और किसान अपनी तत्कालिक जरूरतों को पूरा करने के लिए अपनी फसल मंडी में ना ले जाकर कटाई के समय खेत में ही बेच देता था। और एक तरह से आपने देखा होगा, गांव की तरफ से अगर आप लोग संबंध रखते हैं तो आपने सेठ को, बिचौलिए को देखा होगा कि वो खेत पर ही आता है और फसल आपकी जो कट जाती है वो ले जाता है। और बाद में आपने देखा है वही अनाज जैसे किसान खेत में ही बे बेच देता है, जो आपका बिचौलिया एक तरह से खरीद लेता है, और फिर आप देखेंगे कि वही को बाद में वह अधिक कीमत देकर बाजार से क्रय करता है और जो उसकी तबाही का कारण भी बनता है। हाल में क्या रहता है कि किसान को लगता है कि हमारी अभी की ज़रूरतें पूरी हो जाए, हाल का सब कोई देखता है, काल का कोई नहीं देखता है। और बाद में किसान खाने के लिए भी उसी सेठ से उधार लेता है। ब्रिटिश उपनिवेशिक काल में चूंकि भारत में औद्योगिक आवश्यकताएं ब्रिटेन की को ही ध्यान में रखकर फसलें उगाई जाती थी, इसलिए खाद्यान्नों की भारी कमी होने लगी और अकाल पड़ने लगे, जिससे व्यापक तबाही भी लोगों को झेलनी पड़ी। और कहा जा सकता है कि कृषि के वाणिज्यीकरण से भारत में गरीबी बढ़ी, अकाल पड़ी, अर्थव्यवस्था का मुद्रीकरण हुआ और गांव का शहरों से संपर्क बढ़ा और नए शोषणपूर्ण श्रम संबंधों की शुरुआत हुई। 1813 के चार्टर अधिनियम द्वारा कंपनी के व्यापारिक अधिकार को समाप्त कर दिया गया। ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। जो 1813 के चार्टर अधिनियम था ना, इसके द्वारा कंपनी के व्यापारिक अधिकार को समाप्त कर दिया गया, लेकिन पूरी तरह से नहीं। चीन और आप देखें चाय और चाइना के साथ व्यापार को छोड़कर 1833 में आप देखते हैं कि पूरी तरह से खत्म कर दिया जाता है। जो ये एक्ट है, इनके बारे में आप लोगों को एक सामान्य जानकारी जरूर अपने पास रखनी है। आपके प्रीलिम्स में भी इससे क्वेश्चंस पूछा जाता है और मुख्य परीक्षा में भी काफी आपको फायदा देगी। फिर बात करते हैं औद्योगिक मुक्त व्यापार की। भारत में ब्रिटिश उपनिवेशवाद के दूसरे चरण में, जिसे औद्योगिक मुक्त व्यापार 1813 से लेकर अठारह सौ चौवन का चरण कहा जाता है, में भारत को ब्रिटिश माल के आयात का मुक्त बाजार बना दिया गया। अभी भी आप लोगों ने सुना होगा कि मुक्त व्यापार समझौता हुआ है इन दो देशों के बीच, भारत के बीच किसी और देश के बीच। तो आप समझिए, एक तरह से कहने का मतलब है कि हमारे यहाँ अगर मुफ्त व्यापार समझौता हो जाता है तो उस पर टैक्स नहीं लगाएंगे, हम भी नहीं लगाएंगे, वो भी नहीं लगाएंगे। और 1813 में कंपनी का भारत में व्यापारिक एकाधिकार समाप्त कर दिया गया और 1833 में कंपनी की समस्त वाणिज्यिक गतिविधियों को ब्रिटिश सरकार ने प्रतिबंध कर दिया। 1833 के बाद भारत के सभी शहर, कस्बे, गांव, जंगल, खाने, कृषि उद्योग तथा जनसंख्या का विशाल मानव समुदाय ब्रिटिश संसद द्वारा ब्रिटिश पूंजीपतियों के मुफ्त प्रयोग के लिए खुला छोड़ दिया गया। अब आप लोग सोच लीजिए, हमारे यहाँ एक उदाहरण ले लीजिए आप लोग कि कपड़े बनाने की बात कर लेते हैं। अब आप हमारे यहाँ देखिए, आप लोग लोग अपने हाथों से कपड़े बुनते थे, हमारे यहाँ के जो कारीगर थे, और आप देखिए कि कहाँ इंग्लैंड में, ब्रिटेन में अंग्रेजों के यहाँ आप देखिए कि मशीनों का उपयोग होने लगा। तो आप देखेंगे कि हमारे यहाँ का जो कारीगर एक कपड़े को हो सकता है कि दो से तीन दिन में बनाए, वही मशीन आप देखिए दो से तीन घंटे में कपड़े बना देगी, तो उन्हें सस्ता पड़ेगा वो। और आप देखिए कि हमारा कपड़ा कहाँ उनके यहाँ बिकने वाला है, उनका कपड़ा हमारे यहाँ सस्ता मिलेगा तो लोग खरीदेंगे भी। अभी चाइना फोन को ले लीजिए आप लोग, आपने देखा है कि सरकार ने इतना कुछ किया और आप देखेंगे कि हमारे देश में एक आंदोलन टाइप का चला कि जो चाइनीज वस्तुएं हैं उनका एक तरह से क्या किया जाए, बहिष्कार किया जाए। लेकिन फिर भी उसके बाद आपने देखा होगा चाइनीज फोन सबसे ज़्यादा बिकते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ के लोग सस्ता लेना पसंद करेंगे। और कहीं के भी लोग हों, वो कहते हैं ना कि भूखे पेट भजन नहीं होता। तो अब आप देखिए कि अगर उसी के एवज में उसी की बराबरी की कीमत का कोई और फोन हमारी सरकार निकाले तो हो सकता है कि लोग उसकी ओर जाएं। अब आप देखिए कि लोगों को अगर महंगा ही महंगा फोन लेना पड़े और चाइना फोन है मान लीजिए दस हज़ार का मिल रहा है और कोई फोन उसी फीचर्स का बीस हज़ार का मिल रहा है, तो कौन बीस हज़ार खरीदेगा? वो ऐसी देशभक्ति भी नहीं दिखाएगा ना। तो यही हुआ उस समय भी, और उसी के कारण आप देखिए देश भर पर प्रभाव पड़ा, चाहे हमारे जो वस्त्र उद्योग हों। ब्रिटिश उपनिवेशवाद के इस चरण में भारत का उपयोग ब्रिटेन ब्रिटेन की बनी मशीन निर्मित वस्तुओं के एक बाजार के रूप में और ब्रिटेन पर निर्भर एक ऐसे उपनिवेश के रूप में करना चाहता था जो ब्रिटिश के उद्योगों के लिए कच्चे माल और खाद्यान्नों का उत्पादन एवं पूर्ति करे। अनौद्योगिकरण के इस दौर में भारत में औद्योगिक पतन का दौर चल रहा था और इस दौर में भारतीय परंपरागत हस्तशिल्प उद्योग का ह्रास हुआ, यानी कि एक बिल्कुल निचली स्थिति में गए, और जिसका सर्वाधिक दुष्प्रभाव यह हुआ कि देश की अर्थव्यवस्था अधिकाधिक विदेशी अर्थव्यवस्था के आधिपत्य में आ गई और भारत में हथकरघा उद्योगों के पतन ने भारी निर्धनता और बेरोजगारी को जन्म दिया। आप सभी लोग इतना जानते हैं और इसीलिए मैं कहता हूं कि आप लोग NCERT जरूर पढ़िएगा। अब आप सभी जानते हैं कि देखिए एक परिवार कोई कपड़ा बुनकर अपना घर का काम चलाता है, एक तरह से अपना परिवार की भरण पोषण करता रहता है, और आप सोचिए कि उससे कम कीमत में कोई कपड़ा वहाँ सप्लाई करने लगे तो उसका कपड़ा कौन खरीदेगा? उसका कपड़ा नहीं खरीदेगा तो बनाएगा क्यों, और बनाएगा नहीं तो घर कैसे चलाएगा? तो यही हुआ, ठीक है। वित्तीय पूंजीवाद की बात करें तो अंग्रेज पूंजीपति भारत में पूंजी निवेश के लिए इसलिए आतुर था क्योंकि वह अपनी अतिरिक्त पूंजी को सुरक्षित तरीके से यहाँ नियोजित नियोजित कर सकता था। उपनिवेश में मजदूरी सस्ती होने उपनिवेश में मजदूरी सस्ती सस्ती होने के कारण अच्छा मुनाफा कमा मुनाफा कमाया जा सकता था और साथ ही गृह उद्योग के लिए सस्ता कच्चा माल भी निरंतर प्राप्त कर सकता था। और इन्हीं उद्देश्यों के प्रेरित होकर भारत में 1860 के बाद ब्रिटिश उपनिवेश का तीसरा चरण वित्तीय पूंजीवाद प्रारंभ हो जाता है। आज भी तो देखिए आप लोग कि हमारे यहाँ लेबर भी सस्ती मिल जाती है, कच्चा माल भी मिल रहा है। और मान लीजिए आप एक उद्योगपति हैं और आप देखेंगे कि आप उद्योगपति हैं तो आप सभी जानते हैं कि आप लोग फायदे पर ज़्यादा ध्यान देंगे, आप समाज कल्याण पर ध्यान नहीं देंगे। तो आपको मालूम चले कि कहीं सस्ती लेबर मिल रही है, आपको सस्ता कच्चा माल मिल रहा है, तो आप उसी क्षेत्र में उद्योग धंधा अपना शुरू करेंगे। तो इन्होंने भी वही किया। पूंजी निवेश वाले प्रमुख क्षेत्र थे सरकार को ऋण, रेल निर्माण, सिंचाई परियोजनाएं, चाय, कॉफी, रबड़ के बाद कोयला खाने, जूट मिलें, जहाजरानी, बैंकिंग आदि। अंग्रेजों द्वारा भारत में रेल निर्माण का प्रधान उद्देश्य था कि भारत के कच्चे माल को देश के अंदर हिस्सों से बंदरगाहों तक ले जाना। और Railway निर्माण का दूसरा उद्देश्य था सोना सेना को दूर दराज के क्षेत्रों तक पहुंचाना, ताकि ब्रिटिश शासकों के प्रति होने वाले किसी भी विद्रोह को सरलता से कुचला जा सके, आसानी से उनकी सेना वहां तक पहुंच जाए और जो आवाज उठा रहे हैं उन्हें दबाया जा सके। भारत में रेल निर्माण की दिशा में प्रथम प्रयास 1846 में लॉर्ड डलहौजी द्वारा किया गया था और प्रथम रेल लाइन अठारह सौ तिरपन में बंबई से थाने के बीच डलहौजी के समय से में बिछाई गई थी। और इस पॉइंट से आप देखिए कई परीक्षाओं में क्वेश्चंस आ चुका है। ब्रिटिश उपनिवेशवाद काल के द्वितीय चरण में भारतीयों द्वारा भी कुछ भारतीय उद्योगों में पूंजी लगाई गई। भारतीय उद्योगों में सूती वस्त्र पहला उद्योग था जिसमें भारतीयों द्वारा पूंजी लगाई गई थी। सूती वस्त्र की प्रथम मिल अठारह सौ तिरपन में बंबई में कावसजी नानाभाई के प्रयासों से शुरू की गई थी। जरूर याद रखिएगा। बंगाल के रिसरा नामक स्थान पर भारत की पहली जूट मिल की स्थापना 1855 में हुई थी। भारतीय औद्योगिकरण की दिशा में भारतीय पूंजी से निर्मित Tata iron and steel company 1907 में महत्वपूर्ण प्रयास रहा। तो इस कंपनी के बारे में याद रखिएगा। और आप देखिए कि जो भी ये सेठ थे, इस तरह के जो उद्योगपति थे भारत की भी, वो भी अंग्रेजों से मिले हुए थे लगभग। भारतीय पूंजी भारतीय पूंजी का प्रयोग ज्वाइंट बैंकों में भी हुआ है, जिसका मुख्य उद्देश्य व्यापारिक तथा अन्य गतिविधियों के लिए पैसा उधार देना है। उन्नीस सौ सैंतालीस में देश की आज़ादी के समय भारत की स्थिति, जो एक समय एशिया का अन्न का भंडार हुआ करता था, आज विश्व का निर्धनतम देश बन गया है। और हम लोग एक समय सोने की चिड़िया भी तो कहते हैं कि हम लोग सोने की चिड़िया हुआ करते थे, आज क्या हाल है। वहीं अगर हम लोग उपनिवेशवाद की, उपनिवेश के बाद के प्रभाव की बात करें कि किस पर कैसा प्रभाव पड़ा, तो ब्रिटिश उपनिवेशवाद ने भारत के आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक प्रत्येक क्षेत्र में को असामान्य रूप से प्रभावित किया और भारतीय जीवन अपने व्यक्तिगत और सामूहिक रूप से उपनिवेशवाद को कि सभी दशाओं में विदेशी सत्ता के मनमाने शोषण का शिकार हुआ और लंबे समय तक रहे उपचार औपनिवेशिक शासन ने भारत की मूलभूत संरचनाओं पर विविध प्रभाव डाले और इन प्रभावों को आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में देखे जाने की आवश्यकता है। और वैसे आप लोग भी समझते हैं कोई धर्म का काम करने तो आए नहीं थे, लोगों का कल्याण करने तो अंग्रेज आए नहीं थे, लूटने ही आए थे, इसे आप लोग भली भांति जानते हैं। तो उन्होंने उसे किया भी अपने काम को। आर्थिक प्रभाव देखें अगर हम लोग तो उपनिवेशवाद का एक ऐसी राजनीतिक व्यवस्था है जिसके मूल में आर्थिक लाभ निहित होते हैं और अतः स्वाभाविक रूप से उनके उसके सबसे अधिक प्रभाव आर्थिक क्षेत्र पर ही परिलक्षित होते हैं। ब्रिटिश उपनिवेशवाद ने अपने प्रत्येक चरण में भारतीय अर्थव्यवस्था के प्रत्येक पहलू, कृषि, उद्योग, आर्थिक दशा और राष्ट्रीय आय आदि को बुरी तरह से प्रभावित किया। और आप सभी जानते हैं, देखिए आर्थिक प्रभाव की बात करें, आर्थिक क्षेत्र की बात करें तो आप देखिए उनका लाभ कमाना ही उद्देश्य था। आप देखिए कि वो अगर आपके यहाँ नील की खेती का उदाहरण ले लीजिए, अब उस समय अगर उन्हें व्यापारिक फसलें उगा उगवाना है तो वो उगवाएंगे, वो किसानों को जबरदस्ती करेंगे, चाहे आप देखिए कि लोग मर रहे हों, लोगों की आर्थिक स्थिति बिगड़ रही हो, कुछ भी हो। उपनिवेशवाद के प्रारंभिक दौर ने ही भारतीय पारंपरिक शिल्प उद्योगों को समाप्त कर दिया, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि देखिए हमारे यहाँ मान लीजिए कोई पेन का भी उदाहरण दे देता हूँ, कपड़े का भी उदाहरण दे दिया। हमारे यहाँ कोई पेन बनाया जा रहा है, उसकी कीमत आप देखिए कि दस रुपये आ रही है, खर्च दस रुपये हो रहा है बनाने में उसकी। और अगर आप देखिए वही पेन अगर कहाँ ब्रिटेन में बनाया जा रहा, अंग्रेजों ने बनाया जा रहा, अंग्रेजों के द्वारा, तो उसकी कीमत आ रही है सात रुपये। अब आप देखिए वो दस रुपये में बेच सकते हैं, तीन रुपये का फायदा होगा उन्हें, लेकिन हम लोग कहाँ दस रुपये में बेच पाएंगे, हमारी तो दस रुपया कीमत ही आई, हम घाटा थोड़ी उठाएंगे। तो यही है, यही हुआ और इसी से हमारे उद्योग धंधे चौपट हुए। भारतीय हस्तशिल्पकारों को कम से कम कीमत पर अपने लिए काम करने को बाध्य करके, उन्हें ऊंची कीमतों पर कच्चा माल खरीदने के लिए विवश करके उन्हें दोहरे शोषण का शिकार बनाया गया, जिससे हल हस्तशिल्प उद्योग नष्ट हो गया। औद्योगिक क्रांति के बाद के दौर में भारत को इंग्लैंड के औद्योगिक उत्पादों का बाजार बना दिया गया और यहाँ के लोगों को ब्रिटिश आयातों पर निर्भर हो जाना पड़ा। अब आप देखिए कि हमारे यहाँ के जो उद्योग धंधे चौपट हो गए तो हम लोग उनके यहाँ के कपड़े जो भी रहे वो हम पहनने लगे। वरना एक समय ऐसा हुआ करता था कि भारतीय कपड़ों की मांग, अब सोचिए कि ब्रिटेन में कई देशों में हुआ करती थी। भारतीय कृषकों पर अत्यधिक भूराजस्व आरोपित कर उन्हें जमींदारी व्यवस्था भूमि बंदोबस्त द्वारा आधिकारिक दरिद्र बना दिया। किसानों की बात हो रही है। और भारतीय किसान स्वतंत्र कृषक से खेतीहर मजदूर बन चले गए। और आप देखेंगे औपनिवेशिक काल में भारत में कृषि के क्षेत्र में एक नवीन प्रक्रिया का जन्म हुआ जिसे कृषि का व्यवसायीकरण कहते हैं। और इसके अंतर्गत कृषि में नगद नकदी फसलों का उत्पादन आरंभ हुआ और कृषि बाजार का अंतर्राष्ट्रीयकरण हुआ और यहीं से भारत में पूंजीवादी कृषि की शुरुआत हुई। किंतु यह समस्त प्रक्रिया भारत भारतीय कृषक के लिए अनिच्छित और थोपी गई व्यवस्था का परिणाम थी, जिससे शोषण चक्र को की प्रक्रिया को और बढ़ाया गया। आप सोचिए, राजा महाराजा हमारे देश में हुआ करते थे, उस समय किसानों पर आप देखिए, आदिवासियों पर कोई जबरदस्ती नहीं थी कि उन्हें कौन सी फसल बुआई करनी है, कौन से क्या करना है। और आप देखिए कि अंग्रेजों से बेहतर आप देखिए टैक्स हुआ करते थे।
और इसीलिए आप देखते हैं कि सभी समूहों ने आप देखिए आंदोलन किया, विद्रोह किया। उपनिवेशवाद ने अपने प्रत्येक चरण में भारतीय ग्रामीण अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्था के ढांचे को परिवर्तित किया, जिसमें आत्मनिर्भर ग्रामीण व्यवस्था को बुरी तरह प्रभावित किया। भारत की बहुसंख्यक जनता कृषक एवं छोटे कारीगर, अल्पसंख्यक लोग, जमींदार और महाजन द्वारा शोषित हुई। और तो और आप देखें, और ये आप देख रहे हैं कि गुस्सा भरता जा रहा है और एक समय ऐसे आएगा कि फूटेगा वो गुस्सा। आप लोग किसी पर अत्याचार कर रहे हैं, वो एक समय तक सहता जाएगा, लेकिन एक समय के बाद वो आप जानते हैं कि बम की तरह फूटेगा। औपनिवेशिक शासन में भारत की अर्थव्यवस्था लगातार बदतर होती चली गई और जिसके पर जिसका परिचय लगातार पढ़ लगातार पढ़ते उन अकालों में मिलता है जो ब्रिटिश शासन के आरंभ से भारत की स्वतंत्रता तक विभिन्न क्षेत्रों में पड़ते रहे। इन अकालों के अकालों के मूल में उपनिवेशिक शासन के अंतर्गत कृषकों की बदहाली, कुटीर उद्योगों का समापन, प्रशासन द्वारा लूट खसोट, खाद्यान्न उत्पादन में हो रही लगातार कमी आदि थे। और वस्तु उपनिवेशिक के शासन की नीतियों ने भारत में उद्योगों की स्थापना एवं विकास की को रोके रखा और यहाँ की अर्थव्यवस्था को कृषि आधारित ग्रामीण अर्थव्यवस्था बनाए रखा। और औपनिवेशिक शासन और उनकी उसकी नीतियों ने भारत पर कुछ सकारात्मक प्रभाव भी डाले। और औपनिवेशिक शासन ने भारत में Railway, डाक तार, Bank, बीमा, आधुनिक पूंजीवाद से प्रभावित होकर औद्योगिक व्यवस्था की शुरुआत की है। अब आप कई लोग कहते हैं कि अपने अपने फायदे के लिए उन्होंने ये सब किया हुआ था, अब भारतीयों को इसका फायदा मिल गया तो वो अलग बात है। लेकिन अगर आप लोग आंसर राइटिंग लिख रहे हैं तो आपको पॉजिटिव पॉइंट भी लिखना है, नेगेटिव पॉइंट भी लिखना है। और इन सब का उद्देश्य साम्राज्यवादी व्यवस्था की उन्नति था। फिर भी इन सभी ने भारतीय समाज के आधुनिकीकरण में उल्लेखनीय भूमिका अदा की। इन नीतियों का परिणाम यह हुआ कि पूरे भारत में एक जैसी आर्थिक समस्या, कृषि संबंधी समस्या, गरीबी, बेरोजगारी आदि उत्पन्न हुई और जिनसे भारत के राष्ट्रीय आर्थिक एकीकरण का मार्ग प्रशस्त हुआ। और इससे क्या हुआ कि आप देखिए कि एक जगह की बात दूसरी जगह जाने लगी और आप देखिए एक जगह के लोग दूसरी जगह घुलने मिलने लगे और उनकी सब कॉमन समस्याएँ दिखने लगी। और आगे जाकर आप देखिए जो आंदोलन हुए, यही कारण रहा है कि वो लोग इकट्ठे होकर लड़े अंग्रेजों के खिलाफ। अगर हम लोग इनके सामाजिक प्रभाव की बात करें तो ब्रिटिश उपनिवेशवाद ने भारतीय समाज भारतीय भारतीय सामाजिक ढांचे में भी परिव, महत्वपूर्ण परिवर्तन की नींव रखी। उपनिवेशवाद द्वारा भारत की आर्थिक संरचना में लाए गए बदलाव ने यहाँ की सामाजिक संरचना को अत्यंत प्रभावित किया। किस तरह से? भारतीय ग्रामों के आत्मनिर्भर स्वरूप के विघटन से भारतीय सामाजिक संबंध में महत्वपूर्ण बदलाव परिलक्षित हुए और सामाजिक संबंधों ने के एक नए स्वरूप का जन्म हुआ। और आप देखेंगे कि भारतीय ग्रामों में जमींदार जमींदार अनुपस्थिति भूस्वामी जो शहरों में रहते थे अपने गुमास्तों के माध्यम से गांवों से भू राजस्व की वसूली करते थे। पट्टेदार, काश्तकार, मालिक, खेतीहर मजदूर, छोटे व्यापारी, व्यवसायी एवं सूदखोर महाजन जैसे नए वर्ग का उदय उपनिवेश का ही, उपनिवेशवाद का ही परिणाम था। जो आजकल आप लोग देखते हैं ना बिचौलिए, उन्हीं को मान लीजिए आप लोग उस समय का। फिर आप देखेंगे शहरों में वित्तीय पूंजीपति, उद्योगपति, औद्योगिक मजदूर, आधुनिक पूंजीवादी व्यापारी वर्ग एवं दुकानदार, डॉक्टर, वकील, पत्रकार, शिक्षक जैसे पेशेवर वर्गों का उदय भी उपनिवेशवाद के काल कारण ही हुआ, जो कालांतर में भारतीय समाज के महत्वपूर्ण स्तंभों में शुमार हुए। समाज के पेशेवर वर्ग में सामाजिक चेतना का उदय भी औपनिवेशिक शासन का ही प्रतिफल है। इस सामाजिक चेतना ने स्वतंत्र भारत में राजनीतिक दबाव समूह का रूप ले लिया। भारत में जातीय संगठनों का उद्भव उद्भव भी आप देखेंगे औपनिवेशिक व्यवस्था में आर्थिक सामाजिक लाभों के दबाव बनाने की प्रक्रिया का ही परिणाम था, जिससे आज तक भारतीय समाज को विखंडित रखा है और वर्तमान भारतीय राजनीति को प्रभावित भी किया है। और भारतीय समाज में सांप्रदायिकता का उदय और विकास औपनिवेशिक शासन का स्वाभाविक परिणाम था, जिसके अंतर्गत औपनिवेशिक शासकों ने फूट डालकर राज करने की नीति का अवलंबन किया है। अब आप सोचिए कि दो जातियों के किसान हैं, एक को कम ब्याज पर आप लोग कम उनसे वसूलिए टैक्स, दूसरे से ज़्यादा। अब आप देखिए कि उन्हीं में एक तरह से या एक को फ्री कर दीजिए तो दोनों आपस में लड़ने लगेंगे। तो फूट डालो राज करो की नीति जो रही ना, अंग्रेजों ने ही शुरू की है और उसका उन्हें लाभ मिला भी है। और आज भी आप देखते हैं कि राजनीति में जो हमारे राजनेता होते हैं, पॉलिटिशियन होते हैं, वो इसका उपयोग करते हैं, वो भी फायदा उठाते हैं। कुल मिलाकर औपनिवेशिक शासन के दौरान भारतीय समाज को जटिल बनाने का प्रयत्न किया गया, जिसका प्रभाव आज भी देखा जा सकता है। वहीं अगर हम लोग राजनीतिक प्रभाव की बात करें तो औपनिवेशिक शासन ने भारत में लंबे समय तक मौजूद रहकर अपने प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष परिणामों से भारत को एक राजनीतिक शक्ति के रूप में परिणत परिणत कर दिया और इन तंत्रों ने भारतीय राजनीति पर दूरगामी प्रभाव डाला, जिसके लक्षण आज भी देखे जा सकते हैं। औपनिवेशिक शासकों ने शासन को सुगम एवं सुविधाजनक बनाने के लिए भारत को एकीकृत एक कर एक सूत्र में बांधा और एक जैसी प्रशासनिक व्यवस्था की नींव रखी। इसका परिणाम यह हुआ कि भारतीयों में भी राजनीतिक इकाई होने की चेतना जागृत हुई और भारत का एक राष्ट्र के रूप में निर्माण का मार्ग प्रशस्त हुआ। उन्होंने किया था अपने फायदे के लिए, लेकिन उसका फायदा हमें मिला। औपनिवेशिक शिक्षा प्रणाली ने भारतीयों में लोकतंत्र और स्वतंत्र चेतना की सोच विकसित किया, जिससे भारतीयों को भी अपने समाज और देश में लोकतांत्रिक व्यवस्था लाने की प्रेरणा मिली। औपनिवेशिक शासन द्वारा भारत पर किए जाने वाले अत्याचारों तथा अपमानजनक व्यवहार ने भारतीयों में राजनीतिक संगठन के लिए प्रेरित किया और परिणाम स्वरूप अठारह सौ पचासी में एक राजनीतिक संगठन के रूप में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का आविर्भाव हुआ, यानी कि इसकी स्थापना हुई, और जिसने राष्ट्रीय आंदोलन का नेतृत्व कर भारत को स्वतंत्र कराने में अग्रणी भूमिका अदा की। भारत के लोकतंत्र तथा वर्तमान राजनीतिक प्रशासनिक प्रशासनिक स्वरूप पर ब्रिटिश सरकार का अत्यधिक प्रभाव उपनिवेशवाद की ही देन थी।
आर्थिक विकास, आर्थिक निकास, यानी कि आप देखिए हमारे यहाँ से निकल रहा है और अंग्रेजों के यहाँ जा रहा है। औपनिवेशिक औपनिवेशिक काल में आर्थिक निकास से तात्पर्य उस प्रक्रिया से था जिसने जिसने भारतीय धन का प्रवाह निरंतर और बिना अवरोध के इंग्लैंड की ओर हुआ और जिसके बदले भारत को किसी प्रकार का आर्थिक व्यापारिक लाभ नहीं मिला है। तभी तो हम लोग कहते हैं कि हम लोग सोने की चिड़िया थे और अब कंगाल बन चुके हैं। अंग्रेजों ने यहाँ से फायदा ही लिया, कोई हमें फायदा नहीं पहुंचा है, बल्कि गरीबी और अनौद्योगिकरण की जैसी जटिल समस्याएं मिली और जिन्होंने सोने की चिड़िया कहे जाने वाले भारत को काठ का घोड़ा बना दिया। और भारत ने आर्थिक निकासी की पहली बार चर्चा करने वाले बालों में राजा राम मोहन राय प्रमुख थे। 1831 में लंदन में हाउस ऑफ कॉमन्स की प्रवर समिति को भेजी गई एक रिपोर्ट में उन्होंने इस मुद्दे का जिक्र किया था और इसी को बाद में राष्ट्रवादियों ने धन का निष्कासन या संपत्ति का संपत्ति का दोहन की संज्ञा दी। और अठारह सौ सड़सठ में दादा भाई नौरोजी ने लंदन स्थित ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की बैठक में प्रस्तुत अपने पत्र इंग्लैंड डेप्ट टू इंडिया में आर्थिक निकास, धन के निष्कासन को सैद्धांतिक स्वरूप प्रदान किया। एक क्वेश्चन भी आप देखिए तमाम एग्जाम में पूछा जा चुका है। नौरोजी ने कहा था कि भारत का धन बाहर जाता है और फिर वही धन भारत में ऋण के रूप में आ जाता है और इसी ऋण के लिए और अधिक ब्याज और एक प्रकार से यह ऋण एक कुचक सा बन जाता है। और दादा भाई नौरोजी एवं अन्य परवर्ती अर्थशास्त्रियों ने दर्शाया कि होम चार्जेज और निजी हुंडियां भारतीय निर्यात द्वारा भुनाई जाती थी और ब्रिटिश कर्मचारियों की पेंशन ब्रिटेन में खरीदे जाने वाले सैन्य तथा अन्य मदें, परिवहन विकास, भारत से भेजे जाने वाले सैन्य अभियानों पर व्यय आदि को भी गृह व्यय में शामिल किया जाता है। अब आप देखिए कि वहां जो भी खर्च हो रहा है उसका वसूल भी हम लोगों से कर रहे हैं। गृह व्यय में गृह व्यय में अठारह सौ अंठावन के बाद से लंदन स्थित प्रतिष्ठानों और अंशधारियों के लाभांश को हटाकर उसके स्थान पर इसी वर्ष गठित भारतीय सचिव इंडिया हाउस पर होने वाले व्यय को शामिल कर लिया गया। यानी कि हमारे यहाँ जो कर्मचारी हैं उसका आप लोग ले रहे हैं टैक्स, चलिए मान लेते हैं वो उसका ठीक है। अब अंग्रेजों के वहां ब्रिटेन में आप देखिए जो हो रहा है व्यवस्था, वहां भी जो अधिकारी रखे हैं उनका भी हमारे यहाँ से ले रहे हैं। गृह ब्रेस व्यय समाप्त सामान्यतः भारत राज्य सचिव और उसके संबंध व्यय के रूप में होता था। पहले भारत का आर्थिक दोहन व्यापारवादी था, लेकिन कालांतर में यह मुफ्त व्यापार के माध्यम से किया जाने लगा। नौरोजी ने धन निष्कासन को समस्त बुराइयों की जड़ बताते हुए इसे अनिष्टों का अनिष्ट की संज्ञा दी थी, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और आरसी दत्त ने अपनी पुस्तक में अपनी पुस्तक भारत का आर्थिक इतिहास में भारत के आर्थिक दोहन पर प्रकाश डाला। एम जी रनाडे ने धन के निष्कासन को भारत के आर्थिक पिछड़ापन के समा, समाजशास्त्रीय कारण के रूप में देखा। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अठारह सौ छियानवे के अपने कलकत्ता अधिवेशन में भारत से धन निष्कासन के सिद्धांत को औपचारिक रूप से स्वीकार किया था।
ठीक है, आर्थिक निकास के तत्व अगर हम लोग देखें तो साम्राज्यवादी शासकों ने भारत को आर्थिक रूप से बदहाल करने के लिए अनेक ढंग अपनाए और भारतीय प्रशासनिक प्रशासन अंग्रेजों के हाथ में था, जो केवल इंग्लैंड के हित में चलाया जाता था। भारत ने से संपत्ति का दोहन या निकास निम्नलिखित रूप से हुआ था। कैसे हुआ था इसे भी देख लीजिए। आप देखेंगे कि गृह व्यय, गृह व्यय उस व्यय के रूप में था जो भारत राज्य सचिव उसके समृद्ध व्यय के रूप में होता था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से पूर्व यह गृह व्यय भारत के औसतन राजस्व का 10 से 13% के बीच होता था और अठारह सौ सत्तावन के उपरांत यह बहुत बढ़ गया और अठारह सौ सत्तानवे से 1901 के बीच यह 24% हो गया। 1901 से 2 के में गृह व्यय और बढ़ गया और केंद्रीय सरकार के समस्त राजस्व का 40% हो गया। समझ रहे हैं आप लोग। और इस गृह व्यय के मुख्य तथ्य थे ईस्ट इंडिया कंपनी के कंपनी के भागीदारों को लाभांश, सैनिक तथा असैनिक व्यय जो अंग्रेजी पदाधिकारियों को पेंशन अवकाश के लिए मिलने थे। इसके अतिरिक्त लंदन में स्थित इंडिया इंडिया ऑफिस के संस्थापन संस्थापन तथा आप देखेंगे कि क्या देखेंगे तथा प्रचलन पर व्यय और ब्रिटिश युद्ध के सचिवालय को दिया जाना व्यय भी इसमें शामिल था। भारतीय सचिव और भारत सरकार इंग्लैंड में करोड़ों का माल सैनिक और समुद्री विभाग के लिए अंग्रेजों अंग्रेजी मंडियों से खरीदती थी और 1861 से लेकर 1920 के बीच यह व्यय गृह व्यय का 10 से 20% तक प्रतिशत प्रतिवर्ष हुआ होता था। ठीक है, फिर आप देखेंगे कि क्या देखेंगे, विदेशी पूंजी निवेश पर दिया जाने वाला व्यय भारतीय राष्ट्रीय आय से एक अन्य महत्वपूर्ण निकास था और व्यक्तिगत विदेशी पूंजी निवेश पर दिया जाना वाला ब्याज और लाभ। बीसवीं शताब्दी में निजी क्षेत्र की बहुत सी पूंजी का भारत में निवेश किया गया था। दोनों महा महायुद्धों के बीच 30 से 60 करोड़ रुपया प्रतिवर्ष बाहर जाता था, भारत से बाहर जाता था। और विदेशी पूंजीपति भारत के औद्योगिक विकास में रुचि नहीं रखा रखता था और उसने उसने भारतीय औद्योगिक विकास के रास्ते में हर संभव रूप से अवरोध उत्पन्न करने का प्रयत्न किया और भारतीय साधनों का अपने हित में प्रयोग किया। और विदेश से विदेशी बैंक, इंश्योरेंस, नौवहन कंपनियां, बैंक, इंश्योरेंस और नौवहन कंपनियों ने भारत से करोड़ों रुपए लाभ के रूप में कमाया और यहाँ से धन ले जाने के अतिरिक्त इनकी सबसे बड़ी भारत की को दी जाने वाली हानि यह थी कि इन सब कंपनियों ने भारतीय कंपनियों को पनपने ही नहीं दिया। हमारे यहाँ की जो कंपनियां थी उन्हें आगे बढ़ने ही नहीं दिया। धन का बहिर्गमन, ये भारत की बढ़ती हुई निर्धनता की यानी कि गरीबी की कीमत पर अपने को संपन्न बनाने के लिए ब्रिटेन द्वारा भारत के कच्चे माल, संसाधन और धन को निरंतर लूटमार की पृष्ठभूमि को दादा भाई नौरोजी और रनाडे जैसे राष्ट्रवादियों को ने धन के बहिर्गमन या निष्कासन की संज्ञा दी थी।
और आप देखें भारतीय धन के बहिर्गमन की ओर लोगों का ध्यान आकर्षित करने के लिए इस देश दिशा में प्रथम प्रयास दादा भाई नौरोजी ने किया और 2 मई अठारह सौ सड़सठ को लंदन में आयोजित ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की बैठक में अपने पेपर जिसका शीर्षक इंग्लैंड डेप्ट टू इंडिया को पढ़ते हुए पहली बार धन के बहिर्गमन सिद्धांत को प्रस्तुत किया था। और दादा भाई नौरोजी ने धन के बहिर्गमन के सिद्धांत के सर्वप्रथम और सर्वाधिक प्रखर प्रतिपादक थे। 1905 में उन्होंने कहा था कि धन का बहिर्गमन समस्त बुराइयों की जड़ और भारतीय निर्धनता का मुख्य, गरीबी का मुख्य कारण है। दादा भाई नौरोजी ने धन के निष्कासन को अन, अनिष्टों का अनिष्ट की संज्ञा दी। नौरोजी के अनुसार भारत का धन बाहर जाता है और फिर वही धन भारत में ऋण के रूप में आता है और इस ऋण के लिए और अधिक ब्याज, एक प्रकार का यह ऋण कुचक्र वंशा बन गया था, घूम रहा था। दादा भाई नौरोजी के द्वारा पुस्तकें लिखी गई, इन पुस्तकों से भी क्वेश्चंस पूछ लेता है। Poverty and unweighted rule in India अठारह सौ सड़सठ, the wants and means of India अठारह सौ सत्तर, on the commerce of India अठारह सौ इकसठ। राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियानवे में दादा भाई नौरोजी के धन निष्कासन सिद्धांत का सर्वप्रथम स्वीकार किया। आरसी दत्त की इकोनॉमिक्स हिस्ट्री ऑफ इंडिया 1901 भारत के आर्थिक इतिहास पर पहली बुक थी, किसी आरसी दत्त की थी। अमृत बाजार पत्रिका सर्वप्रथम ऐसा समाचार पत्र था जिसने धन निष्कासन का विरोध किया था, अमृत बाजार पत्रिका। ये छोटी छोटी बातें हैं लेकिन बड़ी बड़े क्वेश्चंस बन जाते हैं, समझ रहे हैं आप। आर्थिक निकास के प्रभाव अगर हम लोग देखें तो औपनिवेशिक काल में भारत से हो रहे धन निर्गम ने इंग्लैंड और भारत दोनों पर प्रभाव डाला है। भारत की लूट से जहां इंग्लैंड में पूंजी संग्रह बढ़ा, वहीं भारत निरंतर निर्धन और खोखला होता गया। यानी कि आर्थिक निकास से भारत को क्या फायदा हुआ और नुकसान हुआ और इंग्लैंड को क्या नुकसान और फायदा हुआ, उसकी बात हो रही है। अब आप लोग कहेंगे कि फायदा ही हुआ होगा इंग्लैंड को, तो तो इंग्लैंड में आप देखेंगे आर्थिक आधुनिक भारत के इतिहास का डॉक्टर ताराचंद के शब्दों में भारत से होने वाले धन की निकासी ने इंग्लैंड के औद्योगिक औद्योगिक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की और प्लासी की लड़ाई के बाद इंग्लैंड का जो औद्योगिक ढांचा अस्तित्व में आने लगा वह प्रधानता भारतीय उत्पादन के अवशेषों पर अवशेषों पर ही निर्मित हुआ था। और ब्रिटिश इतिहासकारों ने भी इस तथ्य को स्वीकार किया कि बंगाल में नियुक्त कंपनी के अधिकारियों ने बंगाल में कई बार किंग मेकर की भूमिका निभाई और जिससे उन्हें उपहारों में बेशुमार संपत्ति मिली। और सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ पैंसठ के बीच कंपनी के पदाधिकारियों ने लगभग 60 लाख पाउंड, जो बंगाल की वार्षिक आय का चौगुना था, उपहारों में प्राप्त किया। और इसके अतिरिक्त भूमि कर संग्रह और दस्तक अधिकार अधिकार दिए जाने के बदले में भी कंपनी के अधिकारियों को बड़ी बड़ी रिश्वतें ली। और लूट में जो धन मिला उससे इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति का प्रारंभ हुआ और इस धन ने औद्योगिक उत्पादन को आवश्यक शक्ति और प्रेरणा प्रदान की। यानी कि हमारे ही बनाए हुए एक तरह से आप देखिए कि जो नींव हम लोगों ने भरी थी उसी नींव पर अंग्रेजों ने अपनी इमारत खड़ी कर दी। कहने का मतलब समझ गए आप लोग। ब्रुक्स एडम्स ने स्वीकार किया है कि भारतीय धन ने यहाँ आकर राष्ट्र की नगद पूंजी में उल्लेखनीय वृद्धि करके न केवल उसके शक्ति भंडार में वृद्धि की, अब तो उसकी लो लोच और गतिशीलता में भी वृद्धि कर दी। और वृक्ष के शब्दों में प्लासी की लड़ाई के थोड़े ही समय बाद बंगाल की लूट का धन लंदन पहुंचने लगा और उसका तत्काल प्रभाव भी दिखाई पड़ा। और 1860 में फ्लाइंग शटल का आविष्कार हुआ और प्राकृतिक कोयला लकड़ी के कोयले का स्थान लेने लगा। क्या लेने लगा? लकड़ी का कोयला के स्थान लेने लगा। और आप देखेंगे कि और सत्रह में हरग्रीव ने स्पिनिंग जेनी का आविष्कार किया और सत्रह में क्राफ्टन ने यांत्रिक चरखा बनाया और सत्रह में कार्ट राइट ने शक्तिशाली करघे का को पेटेंट कराया। और इनसे सबसे बड़ी बात यह है कि सत्रह सौ छिहत्तर में वॉट वाट्स ने भाप से चलने वाले इंजन को परिष्कृत रूप दिया और इसके बावजूद इन मशीनों को गतिशीलता का कारण नहीं माना जा सकता है। ब्रुक्स लिखता है कि भारत के धन से ने ही इंग्लैंड की इन मशीनों को गतिशीलता प्रदान की और वहाँ अपरिमित मात्रा में उत्पादन होने लगा और 1760 से 1815 तक विकास की गति काफ़ी तेज हुई और निश्चित रूप से भारत के धन के इंग्लैंड पहुंचने के बाद ही इंग्लैंड की औद्योगिक क्रांति अपने विकास के चरम बिंदु पर पहुंच गई। अब भारत नुकसान भारत को क्या हुआ है, भारत पर प्रभाव क्या हुआ है? तो भारत में ब्रिटेन को होने वाले धन निकास ने भारत की अर्थव्यवस्था को बदहाली के कगार पर लाकर खड़ा कर दिया। इसके कई दुष्परिणाम भारत को भुगतने पड़े और धन निर्माण के कारण भारत में पूंजी का संचय ना हो सका और भारत में आर्थिक संसाधन मात्र इतने ही होते थे जिससे प्रशासनिक व्यय व्यय को पूरा किया जा सके। भारत के लिए उसका उपयोग नहीं किया गया है और अगर भारत के पास पूंजी रहती तो उसका उपयोग कृषि, व्यापार, उद्योग आदि में किया जा सकता था। भारत से धन निकल निकलने के कारण इंग्लैंड में औद्योगिक उत्पादन बढ़ गया, वहीं भारत में घट गया। भारत के औद्योगिक उत्पादन में कई बाधाएं उपस्थित हो गई। भारत से ही कच्चा माल लेकर इंग्लैंड ने तैयार औद्योगिक वस्तुओं का उत्पादन किया और भारत में उनका निर्यात करके उस इसके बाजार को भर दिया। यानी कि हमारे यहाँ से कच्चा माल ले जा रहे हैं, वहाँ से वो वस्तुओं में उसका कन्वर्ट कर रहे हैं, भारत में ही बेच रहे हैं। इससे भारतीय उद्योगों को विकसित होने का अनुकूल अवसर भी नहीं मिला। और विदेशी सरकार की यह नीति थी कि भारत के लोग अपने देश के औद्योगिकरण की दिशा में यथासंभव पूंजी का विनियोग न कर पाए। हमारे यहाँ आप देखिए कि उद्योग धंधे न चल पाए। भारत के धन से इंग्लैंड की पूंजी बढ़ी, वहीं पूंजी भारत में वापस आकर लोगों का शोषण करने लगी और इस पूंजी को भारत में प्रयुक्त कर अंग्रेज अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करने लगे। और पूंजी बढ़ने के अन्य कारण भी थे। सारे आर्थिक संसाधनों पर यूरोप के लोगों ने अधिकार कर लिया। सारी सारी कोयले और सोने की खाने, जूट परसन की मिलें, मदिरा बनाने का के स्थान, कॉफी चाय के बगीचों, नील की फैक्ट्रियों उन पर उनका एकाधिकार स्थापित हो गया भारत में।
भारत की तीन चौथाई ऊनी कागज की मिलें, जूट प्रेस तेल मिलें, लकड़ी मिल, कपास कारखाने आदि के मालिक भी विदेशी ही थे। सारे जहाजों का व्यापार, रेल, Bank उनके कब्जे में था। उन सन 1900 में कोलिंस ने ठीक ही लिखा, भारत की समस्त आय के साधन इस देश को गिरवी रख दिए गए हैं। और ऐसी स्थिति में भारत का, भारत पूंजी का संचय कर ही नहीं सकता था। और आर्थिक निर्गम ने नैतिक निर्गम को बढ़ावा दिया। और दादा भाई नौरोजी ने लिखा है कि देश में अंग्रेज अधिकारियों को नौकरियां दी गई और उनकी जगह भारतीय नौकरियां, भारतीय नौकरी कर सकते थे। वे नौकरी करके पूंजी जमा कर सकते थे, उसका उपयोग भारत में ही होता। अंग्रेजों को जहां नौकरियों के चलते अनुभव और योग्यता मिली, वहां भारतीयों पर इनका अभाव रहा। अनुभव और योग्यता का यह निकास नैतिक निर्गम ही था जिससे भारत को पतनोन्मुख बनाया गया। भारत का पतन हुआ। हमारे यहाँ के लोगों को भी आप देखिए नौकरियां नौकरियां नहीं मिली, उन्होंने अंग्रेजों को ही नौकरियां दी। औपनिवेशिक शासन के दौरान भारतीय धन निर्गम ने वास्तव में भारत को आर्थिक दृष्टि से खोखला बना दिया। और जब भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र हुआ तब उसे विरासत में विभाजित भारत के साथ साथ विभिन्न भा, विपन्न भारत भी मिला। और आप देखिए उस समय जब आज़ाद हम लोग हुए, हमारे जो भी उस समय के आप देखिए स्वतंत्रता सेनानी रहे होंगे, जो हमारे भी हमारे पॉलिटिशियन नेता रहे होंगे, बड़े समझदार थे। आप देखिए कई समस्याएं भारत के सामने खड़ी हुई थी, लेकिन उनकी समझदारी के कारण हम लोग उन समस्याओं को से एक तरह से आप जूझते हुए आगे बढ़े और हम लोगों ने उन समस्याओं को हटा दिया। वित्त व अर्थव्यवस्था से संबंधित कुछ आयोग हैं, इन्हें भी आप, आप लोग याद रखिए, इनसे भी क्वेश्चन पूछ लेता है। ए इनका आयोग समिति हो गई, स्थापना वर्ष हो गया, मुख्य सिफारिश और इनका परिणाम क्या रहा। अमीनी समिति ये सत्रह सौ अठहत्तर में, इस समिति ने भू राजस्व और अकाल से संबंधित सिफारिश की थी। वेल्वी समिति, वेल्वी आयोग, इस आयोग ने धन संपत्ति के दोहन के मामले को लेकर दादा भाई नौरोजी से प्रश्न किया था। निकोलसन समिति अठारह सौ बानवे, इस समिति ने सहकारी संस्थाओं से संबंधित मुद्दों पर रिपोर्ट पेश की थी। दत्ता समिति उन्नीस सौ पंद्रह, इस समिति ने कीमतों के उतार चढ़ाव पर रिपोर्ट दी थी। मैकलालन समिति, मैकलागन समिति ये उन्नीस सौ पाँच में, इस समिति ने सरकारी संस्थाओं से संबंधित मुद्दों पर रिपोर्ट पेश की थी। और मेस्टन आयोग या वित्तीय संबंधी समिति, मेस्टन अवार्ड ने अवार्ड ने राजस्व के विभक्त मदों को त्याग करने वाला पर बल दिया था। आयोग के कुछ स्रोत प्रांतीय और शेष केंद्रीय सरकार के लिए रख दिए गए थे। लिट्टन समिति या इंडियन स्टेटरी कमीशन, इस समिति ने केंद्रीय सरकार तथा प्रांतीय सरकारों के बीच राजस्व के विभाजन के प्रश्न पर विचार प्रकट किए। पोल समिति या संघ वित्तीय समिति, आप देखेंगे कि केंद्र सरकार तथा प्रांतीय सरकार के बीच राजस्व के विभाजन के प्रश्न पर प्रकट किए थे इसने। और आप देखेंगे पारसी समिति या संघीय वित्तीय समिति केंद्र सरकार तथा प्रांतीय सरकार के बीच राजस्व के विभाजन के प्रश्न पर स्पष्ट विचार प्रकट किए थे। लिन लेथगो आयोग, ये 1918 की बात है, कब की? 1900। इस राजकीय आयोग ने भारत में क्या भारत में आयोग ने भारत में कृषि स्थिति पर अधिकृत रूप से सुधार की अनुशंसा की थी 1929 में। Imperial council of agriculture research की स्थापना हुई थी, तो ये भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे मैक्सवेल ब्रूमफील्ड जांच समिति 1928, इस समिति ने स्वीकार किया कि बारदौली के पुनर्मूल्यांकन में खामियां थीं और भूमि कर में वृद्धि दर को 6.03 करने की सिफारिश की थी एक तरह से, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। फिर आप देखेंगे कि फा, फासेट समिति, इस समिति ने चुंगी तथा वेतन में से संबंधित मुद्दों पर विचार व्यक्त किया था। व्हेटली आयोग ये 1929 में आया था और इस आयोग को भारत में औद्योगिक कार्यशालाओं और बगीचों में श्रम की वर्तमान परिस्थिति के विषय तथा कई कानूनों में सुझाव देने थे और इस आयोग की सिफारिश के अनुरूप सरकार ने कार्रवाई की थी, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि संस स्प्रू समिति 1934 में, इस समिति द्वारा मध्यवर्गीय बेकारी की जांच की गई थी। इस समिति ने 1935 में सरकार को अपनी रिपोर्ट दी थी। ने, नेमर समिति 1936, इस समिति ने केंद्र तथा राज्य के बीच वित्तीय संबंधों के विषय में सुझाव दिया था। फ्लाइड आयोग ये 1940 में, इस आयोग की सिफारिशों ने से बंगाल के तेभागा आंदोलन की को प्रेरणा मिली और इसने भी फसल के आधे के बजाय दो तिहाई हिस्सा बटाईदार को देने की मांग को जायज ठहराया था। तो इस तरह से आपका ये टॉपिक भी कवर हो जाता है, साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद। अगली क्लास में हम लोग क्या करेंगे, अगली क्लास में हम लोग भारत में विभिन्न जो संस्थाओं का विकास हुआ उस पर ओवरव्यू एक हम लोग ले लेंगे, ठीक है। आप लोग एंजॉय करते रहिए, पढ़ते रहिए। और एक बात फिर से बोल देता हूँ, अगर आपके पास टाइम है तो आप लोग NCERT ज़रूर पढ़िएगा। आजकल तो आपके पास मोबाइल है, अगर आपके क्षेत्र में नहीं मिल रही NCERT, खरीदने में प्रॉब्लम है, तो आप लोग ऑनलाइन भी एक तरह से खरीद भी सकते हैं, मंगवा भी सकते हैं और ऑनलाइन भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है।